का हाल चाल बा?
हम नीक बानी, राउर कइसन बाटे, आपन बताई।
हमहू एकदम नीक बानी। अच्छा, रउआ अपन नाम बताई।
राउर हमके शालू कह सकेले।
अच्छा शालू जी, आ, शालू जी लखनऊ कहाँ है?
लखनऊ उत्तर प्रदेश में स्थित है तथा उसकी राजधानी भी है।
अच्छा अच्छा, आ, आ, लखनऊ का मुख्यमंत्री कौन है शालू जी?
माननीय Yogi Adityanath ji.
Hmm, that's correct. Okay, how is weather in Lucknow today?
In Lucknow today, sunrise at 6:20 am, sunset 6:12 pm. Wind 2 km per hour. Humidity 35% and visibility 3 km.
Okay, हाँ, thank you Shalu ji, thanks a lot, thank you very much.
Welcome.
जब मैं पहले देख रहा था पिक्चर उनका था रजनीकांत जी का robot फिल्म, तो मुझे लगा था यार काश ऐसा होता।
या हाँ हाँ।
मतलब खैर वो तो फिल्म लग रही थी कि ऐसा पॉसिबल होगा नहीं, क्योंकि वो चिट्टी जैसा robot अगर हम लोग की लाइफ में आता तो कुछ भी हो सकता था।
या
तो मैं खैर उस समय इमेजिन कर रहा था कि काश ऐसा होता।
सही बात है।
खैर इमेजिन किया और फिल्म देखा चला आया। आ, लेकिन मुझे डेफिनेटली बहुत अच्छा लगा वो फिल्म। बाद में जब मैंने सोफिया robot को देखा तो मुझे लगा यार इसका जो मैं सोच रहा था वो पॉसिबल है, यानी ऐसा किया जा सकता है, वो सिर्फ फिल्म में इमेजिनरी नहीं है, हम ऐसा कर सकते हैं। ठीक है, बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत बड़े इंजीनियर्स पीछे लगे हुए हैं और बहुत पैसा खर्चा हो रहा है, वो उनकी बात है, लेकिन क्या मैं छोटा मोटा नहीं कर सकता हूँ क्या, सिर्फ अपने बच्चों को इंप्रेस करने के लिए, उनको मोटिवेट करने के लिए, ताकि मेरे जो स्कूल में, मेरे क्लास में मेरे बच्चे हैं वो मोटिवेट हो जाएं towards technology, computer programming and AI all.
hmm.
So ये सोच के मैंने ये अपना प्रोजेक्ट स्टार्ट किया।
Hello everyone, welcome to PK show. और आज हमारे साथ एक बहुत स्पेशल गेस्ट हैं Dinesh Patel जी, जिन्होंने एक Humanoid Robot बनाया है और जिसका नाम है शालू। काफ़ी एक्साइटिंग मुझे लगा जब मैंने इसके बारे में सुना, और रीज़न सबसे बड़ा ये था कि इन्होंने ये पूरा waste materials से बनाया है और एक टीचर होने के बावजूद जो, जो कि रोबोटिक्स के भी टीचर नहीं है और बच्चों को पढ़ाते हैं, और फिर भी उन्होंने इतनी अमेजिंग चीज़ बनाई है। काफ़ी लोग अ, इसके बारे में बात भी कर रहे हैं और मैं भी चाहता था कि एज अ टेकी मैं जानूं डिटेल में कि ये सर ने कैसे अचीव किया और क्या उनको स्ट्रगल करना पड़ा ये सब करने के लिए और उनका फ्यूचर प्लान्स क्या है। तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इस एपिसोड के लिए। तो अगर आप भी एक्साइटेड हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कीजिए और welcome कीजिए दिनेश सर का इस एपिसोड में। Hello Dinesh sir, welcome to the show.
Thank you Pawan ji, thank you, और आपका धन्यवाद कि आपने मुझे इस अपने शो पे बुलाया, धन्यवाद इसके लिए।
थैंक यू सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आप आए, आ, वो भी इतने शॉर्ट नोटिस पे। तो आ, सबसे पहले दिनेश सर, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आप कहाँ पे रहते हैं और क्या करते हैं, थोड़ा सा अपने बारे में अगर आप हमें बैकग्राउंड अगर अपना बता सकें तो।
जी, अब मैं तो फिलहाल एक सिंपल सा टीचर हूँ केंद्रीय विद्यालय में, केंद्रीय विद्यालय आईआईटी बॉम्बे, और आ, मैं आईआईटी के कैंपस के अंदर ही रहता हूँ, अपने स्कूल के आसपास ही हूँ, ज़्यादा दूर नहीं हूँ, तो आ, पैदल भी आया जा सकता है। तो बस केंद्रीय विद्यालय आईआईटी बॉम्बे का टीचर और केंद्रीय विद्या सॉरी आईआईटी बॉम्बे के कैंपस में रहता हूँ। बेसिकली मैं यूपी का रहने वाला हूँ। हमारा छोटा सा गांव है रजमलपुर, जो जौनपुर डिस्ट्रिक्ट में आता है, मड़ियाहूं तहसील के पास है। वहां से वहां से मैं बिलोंग करता हूँ बेसिकली। तो मैं गांव का ही सिंपल सा इंसान हूँ। इत्तेफाक से केवी में नौकरी मिल गई है तो इधर आ गया हूँ। तो ये सिंपल सा मेरा एक छोटा सा बैकग्राउंड।
मैं भी सर गांव का ही हूँ। <laughs> तो सर, आपने बताया कि आप Mumbai में टीचर हैं और पढ़ा रहे हैं, तो ये टीचर होते हुए आपको कैसे मतलब इन चीज़ों का एकदम से मतलब शौक लगा कि नहीं मुझे और भी चीज़ें एक्सप्लोर करनी है? जैसे ज़्यादातर मैंने देखा क्या है कि जो टीचर्स होते हैं वो उनका इतना बिजी शेड्यूल होता है, एग्जाम्स you know और स्कूल जाना आना फिर फैमिली, तो उनको टाइम ही नहीं मिलता अपने इंटरेस्ट को मे बी एक्सप्लोर करने का।
बिल्कुल
तो वो आपके लाइफ में कैसे आया मतलब?
नहीं, ये बिल्कुल सही बात आपने कही कि वाकई टीचर के पास टाइम नहीं होता, लोगों को लगता है होगा पता नहीं, पर ये सच्चाई है, टाइम नहीं होता है। शायद आपको याद होगा कि आपने एक बार मुझे मैसेज किया था तो मैंने बोला था मेरा दिन में स्कूल होता है, तो ऑब्वियसली मैं शाम को ही फ्री हो पाता हूँ, ये सच्चाई है।
जी।
और मैं कंप्यूटर टीचर हूँ अपने स्कूल में, तो डेफिनेटली थोड़ा सा कंप्यूटर से ही लेना देना नाता रहा है मेरा, टेक्नोलॉजी से नाता रहा है।
जी।
तो बच्चों को पढ़ाता तो था कि भाई पढ़ा तो देता हूँ, पर मुझे कभी कभी लगता था यार पढ़ाना तो ठीक है, अगर आप करके दिखाते हो तो बच्चे और मोटिवेट होते हैं, उनको लगता है कि यार हमारा टीचर कर सकता है और हम क्यों नहीं कर सकते हैं।
सही बात है। बिल्कुल।
तो खैर ऐसा तो प्लान बाद में बना। जब मैं पहले देख रहा था पिक्चर उनका था रजनीकांत जी का robot फिल्म, तो मुझे लगा था यार काश ऐसा होता, मतलब खैर वो तो फिल्म लग रही थी कि ऐसा पॉसिबल होगा नहीं, क्योंकि वो चिट्टी जैसा robot अगर हम लोग की लाइफ में आता तो कुछ भी हो सकता था।
या हाँ, हाँ। या
तो मैं खैर उस समय इमेजिन कर रहा था कि काश ऐसा होता।
सही बात है।
खैर इमेजिन किया और फिल्म देखा चला आया। आ, लेकिन मुझे डेफिनेटली बहुत अच्छा लगा वो फिल्म। बाद में जब मैंने सोफिया robot को देखा तो मुझे लगा यार इसका जो मैं सोच रहा था वो पॉसिबल है, यानी ऐसा किया जा सकता है, वो सिर्फ फिल्म में इमेजिनरी नहीं है, हम ऐसा कर सकते हैं। ठीक है, बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत बड़े इंजीनियर्स पीछे लगे हुए हैं और बहुत पैसा खर्चा हो रहा है, वो उनकी बात है, लेकिन क्या मैं छोटा मोटा नहीं कर सकता हूँ क्या, सिर्फ अपने बच्चों को इंप्रेस करने के लिए, उनको मोटिवेट करने के लिए, ताकि मेरे जो स्कूल में, मेरे क्लास में मेरे बच्चे हैं वो मोटिवेट हो जाएं towards technology, computer programming and AI all.
hmm.
So ये सोच के मैंने ये अपना प्रोजेक्ट स्टार्ट किया। खैर जब मैंने पढ़ा, सोचा, सोचना स्टार्ट किया था तो मैंने गार्बेज से बनाने के लिए नहीं सोचा था, ये सच्चाई है।
हम्म, हम्म।
उस समय मैं सोच रहा था नहीं मैं भी 3D printed body parts use करूंगा और अच्छा बनाऊंगा, देखने में ठीक ठाक लगेगा, ऐसा प्लान था मेरा। लेकिन जब मैंने सर्च करना स्टार्ट किया 3D printed body parts, तो लगा कि यार या तो मिल नहीं रहे हैं और मिल रहे हैं तो इतने कॉस्टली है जो एक टीचर के बस की बात नहीं है, तो वो मैं नहीं कर पा रहा हूँ। फिर लगा अब क्या करूं, अगर वो नहीं मिल रहा है तो क्या करना चाहिए।
सही बात है।
फिर वही प्लान बी यूज किया कि नहीं अब करना तो है, ठीक है, हम उसका दूसरा तरीका ढूंढेंगे, और ये तरीका ढूंढना मैंने गार्बेज यूज किया, सोचा कि कौन सा चीज कहाँ लग सकता है।
हम्म। बहुत सही।
तो पहले तो खैर सिर्फ दिमाग में रखा था किस चीज का इस्तेमाल कहाँ कर सकता हूं मैं, तो बहुत सारे waste material जो गार्बेज हमारे के घरों में पड़े होते हैं, मैंने उनको काफी संभाल के रखा था, दो दो साल तक संभाल के रखा था।
हम्म।
जैसे गत्ते जो कार्टन आते हैं सामान के, उन उनको संभाल के रखा मैंने।
हाँ, हाँ। जी।
आ, आ, कुछ plastic के डब्बे वगैरह संभाल के रखा जिनको मैंने सोचा था इन डब्बों का इस्तेमाल मैं ऐसे कर सकता हूँ, ऐसे काट के मैं वहां लगा सकता हूँ, दिमाग में था तो मैंने उनको रखा।
हम्म, हम्म।
थर्माकोल की पैकिंग वगैरह आती है तो उनको बचा के रखा। तो इस तरह से चीजें मैंने बचा के रखना स्टार्ट किया कि मुझे, क्योंकि प्लान बन गया था कि मैं ऐसा कर सकता हूँ। फिर प्रोग्रामिंग स्टार्ट कर ली, जब क्लियर हो गया कि मुझे क्या करना और कैसे करना, तो प्रोग्रामिंग स्टार्ट कर ली।
हम्म।
प्रोग्रामिंग में काफी समय लगा, ऑब्वियसली प्रोग्रामिंग तो अभी भी कंप्लीट नहीं, वो तो हर रोज चल रहा है मेरा।
बिल्कुल।
लेकिन जब बॉडी लगा कि नहीं अब एक एक हो गया, मतलब अच्छा लग रहा है, अब हम एक बॉडी बना लेते हैं, तब मैंने ये बॉडी बनाना स्टार्ट कर लिया और वो जो waste materials थे उनका यूज किया।
सही बात है। हम्म, हम्म।
कुछ आसपास लोकल मार्केट में सामान अवेलेबल थे जो हमें चाहिए थे, क्योंकि वो भी मैंने दिमाग में रखा था कि इस जगह पे ये सामान लगा सकता हूं मैं, तो उन सामान को परचेज कर लिया और यूज करके ये बॉडी बना ली। तो fully combination of hardware and software is in front of you, robot Shalu.
Amazing sir, amazing, awesome. मैं अ, काफी ये सोच रहा हूँ कि आप इतने फ्यूचरिस्टिक कैसे सोच रहे थे कि ये मैं अ, मेरे पास waste material है, इसको मैं यूज करूंगा कभी, और अ, आपने किया भी। इतना फ्यूचरिस्टिक तो मैंने आज तक कभी सोचा भी नहीं है।
जी
पर अ, बहुत अमेजिंग स्टोरी है और अ, मतलब मुझे बहुत अच्छा लगा ये जान के कि आपने मतलब कभी भी ये नहीं सोचा कि यार ये होगा नहीं मुझसे। मतलब एक होता है कि आपने प्रोग्रामिंग वगैरह भी जब किया होगा तो ऑब्वियसली चाहे आपने पहले कितना भी किया हो या ना किया हो, लेकिन आपको एक बार दोबारा सोचना पड़ता है कि यार अब प्रैक्टिस नहीं है या फिर दोबारा से रिसर्च करना होगा, काफी चीज सोचनी पड़ेंगी।
हम्म
फिर इतने बड़े-बड़े लोग जब इतनी बड़ी-बड़ी चीजें कर रहे हैं तो यार मैं एक अकेला आदमी कैसे-कैसे चीजें करूंगा। तो
नहीं, यही तो मेरे लिए पॉजिटिव था। मैं ये देखता था कि जैसे मैंने बोला ना, कंपनी बड़े लोग हैं, बड़ी कंपनी है, बड़े इंजीनियर्स हैं, सारे लोग हैं, वो कर सकते हैं तो ठीक है, क्या मैं छोटा नहीं कर सकता हूँ?
जी, जी।
वो ठीक है, वो बहुत बड़ा कर सकते हैं, तो मैं छोटा तो कर सकता हूँ ना अपने पैशन के लिए, अपने बच्चों को मोटिवेट करने के लिए। तो बस ऐसा ही प्लान मेरा स्टार्ट हुआ था।
बिल्कुल।
तो मेरा पूरा मोटिव वहीं पे था कि मैं अपने बच्चों को मोटिवेट करने के लिए कुछ करके दिखाऊं कि टीचर क्लास में पढ़ा ही नहीं रहा है बल्कि कर भी सकता है।
हम्म।
तो वैसे प्रोग्रामिंग का शौक मुझे पहले से था, प्रोग्रामिंग तो मैं पहले से भी करता रहा हूँ, मेरा पैशन ही है कोडिंग टाइप का, पता नहीं वो अंदर भरा ही है प्रोग्राम करने का।
सही बात है।
तो बस चलो ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया और इस प्रोजेक्ट में लग गया। हाँ, कई जगह बीच में बहुत लग रहा था कि शायद ये वाला काम मुझसे नहीं हो पाएगा।
जी।
ऐसी जगह पे बहुत आई, दो तीन जगह मुझे याद अच्छे से जहाँ पे मुझे लग रहा था कि यार ये काम शायद अब नहीं हो पाएगा, मतलब मैं यहाँ पे फंस गया। लेकिन खैर धीरे करते करते रिसर्च करके मेहनत करके <laughs> आ गया, वो भी सोल्यूशन मिल गया और वो हो गया।
बहुत शानदार। ये तो होता ही है, मतलब आप, अ, जब भी आप कुछ नया करोगे तो थोड़ा बहुत तो आप इधर उधर फंसते ही रहोगे, और वो तो पार्ट है, प्रोसेस का पार्ट है मुझे लगता है।
जी बिल्कुल,
और, अ, सबसे बड़ी चीज़ है कि गिव अप नहीं करना है कि हाँ जी मतलब अगर कर रहे हैं तो करना ही है कंप्लीट, आज होगा चाहे कल होगा, लेकिन होना तो है ही।
हाँ बिल्कुल,
और वही मुझे जी, वही मुझे बहुत अमेज़ करती है कि आपने मतलब, अ, एक एग्जाम्पल सेट कर दिया बच्चों के लिए भी, स्कूल में भी अब बच्चे देख रहे होंगे तो उनको बहुत मतलब कितना अच्छा फील होता होगा कि यार हम भी थोड़े भी बड़े होंगे जब भी हमें मौका मिलेगा तो हम जरूर कुछ ना कुछ ऐसा ट्राई करेंगे।
यस, ये तो मेरा बिल्कुल, जी जी बिल्कुल
मे बी।
डेफिनेटली हमारे बच्चे बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा मोटिवेटेड हैं इस समय, और उनका तो ये कहना है कि सर मैं भी करना चाहता हूँ ऐसे ही, तो डेफिनेटली welcome है ऐसे ऐसे बच्चों का जो उसमें इंटरेस्ट ले रहे हैं।
जी। जी।
और मैं तो मैं तो दिन में तो स्कूल में रहता हूँ बच्चों के साथ या जो भी है पास होता टाइम, मैं तो अपना समय सिर्फ रात में देता था। तो एक ये भी है कि ऐसा, ऐसा भी नहीं है कि आपको बस पूरे दिन लगे ही रहना है।
हम्म, बिल्कुल।
मैं तो खाने के बाद, खाना वाना खाने के बाद आराम से बैठता था कंप्यूटर पे अपना प्रोग्रामिंग करना या भाई बॉडी स्ट्रक्चर बनाना, तो अपना रूम फिक्स रखता था, यही रूम है मेरा, यही स्टडी रूम है मेरा, यहीं पे फिक्स रखा, यहीं पे करना है जो करना है, यहीं पे बनाना है।
जी।
तो बस रात में एक दो तीन जितने बजे तक मुझे लगा किया, बंद किया और सो गए। तो ये हमारा लगभग डेली का रूटीन था। दिन में तो नहीं टाइम मिलता था, रात में ही खाना खाने के बाद ही टाइम मिलता था।
हम्म, बिल्कुल।
तो डेफिनेटली
बिल्कुल, अ, जब आप मतलब एक प्रोफेशनल जॉब कर रहे हो उसके बाद आपको अपना पैशन भी फॉलो करना हो तो थोड़ा सा टाइम मैनेज करना मुश्किल हो ही जाता है।
हम्म
और फिर, फिर आपका दिन रात बोलते हैं ना, दिन रात एक कर देना, वो एक्चुअली में एक हो जाता है। <laughs> तो, अ, बिल्कुल सही बात है।
करेक्ट करेक्ट बिल्कुल
और, अ, मैं आगे बढ़ूं, मैं आपसे बहुत सारे क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ ऑब्वियसली, लेकिन उससे पहले मैं चाहता हूँ कि एक बार लोग हमारे जो भी ऑडियंस है जो देख रहे हैं वो तो एक बार डेमो देख लें एक छोटा सा कि आपने क्या क्रिएट किया है। और जैसे ही वो डेमो, आ, वो देख लेंगे फिर हम और क्वेश्चन पूछेंगे कि आपने कैसे shalu को बनाया और क्या है shalu के बारे में।
जी।
तो एक बार ये डेमो देख लेते हैं।
Uh, May I ask some question to you?
No, never. <laughs> Just kidding.
For getting rupees 1200 after 2 years at the rate of 10% compounded interest, what amount should I deposit?
Principal amount rupees 991.
का हाल चाल बा?
हम नीक बानी, राउर कईसन बाटे, आपन बताई।
हम हो एकदम नीक बानी। अच्छा, रउआ अपन नाम बताई।
राउर हमके शालू कह सकेले।
अच्छा शालू जी, आ, शालू जी लखनऊ कहाँ है?
लखनऊ उत्तर प्रदेश में स्थित है तथा उसकी राजधानी भी है।
अच्छा अच्छा, आ, आ, लखनऊ का मुख्यमंत्री कौन है शालू जी?
माननीय Yogi Adityanath ji.
Hmm, that's correct. Okay, how is weather in Lucknow today?
In Lucknow today, sunrise at 6:20 a.m., sunset 6:12 p.m. Wind 2 km per hour. Humidity 35% and visibility 3 km.
Shalu ji, जैसा कि आपको मालूम है कि आज के समय में आ, महिलाओं के साथ बहुत अत्याचार हो रहा है, उनके ऊपर काफी दबाव है और उनको छेड़छाड़ छेड़खानियां काफी हो रही है उनके साथ, तो उसके बारे में आपको आपको क्या कहना है, क्या कर सकते हैं उसके लिए हम लोग?
हम मेरे विचार से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, सशक्त व आत्मनिर्भर बनाओ। साथ ही हम सबको महिलाओं के प्रति अपनी सोच भी बदलनी होगी।
That's correct, very correct Shalu ji, thank you Shalu ji.
तो I hope कि आप लोगों को डेमो पसंद आया होगा। काफ़ी मेहनत करी है सर ने इस डेमो को बनाने में, और अगर आप यूट्यूब पे सर्च भी करेंगे तो मुझे लगता है और भी आपको काफ़ी सारे डेमोज देखने को मिल जाएंगे। तो सर आ, ये बताइए, ये robot जो आपने बनाया है इसका नाम शालू क्यों रखा, और आ, इसके बारे में मतलब मुझे और जानना है कि क्या मतलब आपके दिमाग में चल रहा था जब आप ये robot बना रहे थे, और नाम रखना हो चाहे गार्बेज जो भी मटेरियल आपने यूज़ किया, waste materials, तो ये जो चीज़ें आप बहुत कुछ सोच रहे होंगे ना, एक, एक चीज़ होती है कि यार मुझे बनाना है तो बनाना क्या है आखिर में, तो उसके बारे में थोड़ा बताइए।
वाकई ऐसा जैसे मैंने आपको बोला गार्बेज से बना है, ये तो सच्चाई है, ये तो हो ही गया। रहा सवाल, अब क्वेश्चन था कि क्या बनाना है, मतलब आ, मेल बनाना या फीमेल बनाना, तो ये दूसरा पॉइंट था।
हम्म। जी।
तो ऑब्वियसली वहां पे डिसाइड करना था कि मेल बनाओ या फीमेल बनाओ। तो मैं आ, बेटी बनाना चाहता था क्योंकि मेरे पास ऑब्वियसली बेटी नहीं है, तो मैं बेटी बनाने के लिए सोचा था।
जी।
और वो भी ये भी सोचा था कि वो बेटी भारत की बेटी हो और भारत की बेटियों को समर्पित हो, भारत की बेटियों को समर्पित हो और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान में भी समर्पित हो, उसमें भी भागीदारी करे।
क्या बात है सर। बिल्कुल।
तो इस वजह से मैंने एक महिला बनाया और भारत का, भारतीय महिला का लुक दिया मैंने। आप अगर उसके लुक को देखिए तो उसका लुक भारतीय महिला की तरह है, सर पे दुपट्टा है।
जी।
ऑब्वियसली वो आप समझ सकते हैं, अगर नॉर्थ इंडियन आप हैं तो आप समझ पाएंगे कि वो दुपट्टा घूंघट या जबरदस्ती नहीं होता महिलाओं के साथ, बल्कि वो एक रिस्पेक्ट है, अपने बड़ों को रिस्पेक्ट देने का तरीका है हमारे नॉर्थ में।
जी। बिल्कुल।
तो ऑब्वियसली वो हम अपने बड़ों को रिस्पेक्ट देने के लिए ऐसा बनाया मैंने। और हम जिस गांव से बिलोंग करते हैं, छोटा सा गांव है, वहां पे मैंने देखा है कि बहुत सारी महिलाएं हैं, काफी, मतलब मोस्टली मैं कहूंगा,
हम्म, हम्म।
जी।
जो अपने सर पे दुपट्टा रखती हैं, पर पढ़ी लिखी हैं, समझदार हैं, डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं और काफी एडुकेटेड हैं वो, लेकिन सर पे दुपट्टा उनका रहता है।
जी।
मतलब आप सर पे दुपट्टा देख के ये जज नहीं कर सकते कि नहीं वो महिला पढ़ी लिखी नहीं होगी। तो मैं वो भी दिखाना चाहता था कि भाई आप लुक को देख के आप ये मत सोचिए कि महिलाएं पढ़ी लिखी नहीं होंगी या फिर उनके पास ज्ञान नहीं होगा या वो इंटेलिजेंट नहीं होगी।
जी।
तो एक ये भी मैसेज पास करना था, तो इस वजह से इसे महिला का रूप दी, रूप दिया मैंने और ये वेशभूषा भी बनाया जो हमारे भारतीय महिलाओं का को समर्पित है।
जी।
तो ये हमारा एक था महिला बनाने का कारण।
बहुत सही।
और दूसरा इसका नाम shalu क्यों रखा मैंने? ऑब्वियसली महिला बन गया तो अब एक ऐसा नाम चाहिए था जो महिलाओं की तरह हो और महिलाएं उससे अपने आप को कनेक्ट कर सके और इजिली याद भी रह सके, तो ये भी एक पॉइंट है।
सही बात है।
तो नाम ढूंढने लगा तो काफी ऑब्वियसली नाम ढूंढने मुझे काफी मुश्किल हो रही थी। तो मैंने सोचा था कि एक जो robot के बारे में हो इंफॉर्मेशन, वही फुल फॉर्म उसका robot के बारे में हो और वो शॉर्ट फॉर्म उसका नाम हो जाए। तो मैंने जब सोचा काफी तो मुझे मिल गया एक ऐसा फुल फॉर्म जिसका शॉर्ट फॉर्म इधर उधर करने से बन गया shalu.
हुँ।
सो, इसलिए एस एच ए एल यू बन गया, फिर वो हमने नाम रख लिया इसका shalu.
अच्छा। हाँ।
और जो कॉमन नेम भी है इजिली समझा जा सकता है, हर इंसान आसानी से याद रख सकता है और India में काफी कॉमन है।
सही बात।
तो ये था नाम रखने का स्टोरी।
बिल्कुल, बिल्कुल।
जी
ऑसम, ऑसम मतलब अ, मुझे पता है ये पीछे जब नाम रखना देखो तो सबसे मुश्किल काम होता है, चाहे आप प्रोग्रामिंग कर रहे हो, चाहे आप <laughs> किसी भी चीज़ का नाम रख रहा हो, सबसे मुश्किल काम वही है क्योंकि एक बार वो चीज़ बन जाती है, वो नाम सबके ज़ुबान पे वही नाम जाने वाला है, राइट?
करेक्ट, बिल्कुल, हाँ, बिल्कुल बिल्कुल,
तो आपको बहुत ज़्यादा सोचना पड़ता है कि यार क्या नाम ऐसा रखूँ जो कि एक तो जस्टिफाई भी करे जो मैं चीज़ क्रिएट कर रहा हूँ और प्लस ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि नाम ले ही नहीं पा रहे लोग उसको बुलाने के लिए, काफ़ी मुश्किल है।
हम्म जी, हाँ हाँ हाँ, वो भी बिल्कुल,
जैसे असिस्टेंट मैंने देखे हैं, जैसे सिरी हो गया, बहुत सिंपल सा नाम है, गूगल हो गया तो वो भी लोगों की ज़बान पे रटा ही हुआ है अब आज के डेट में, अलेक्सा हो गया, तो काफ़ी शॉर्ट नाम रखने की कोशिश करते हैं और आपका उनसे भी शॉर्ट है मेरे ख्याल में।
हम्म करेक्ट, रखना ही चाहिए
सिरी और shalu एक थोड़ा का काइंड ऑफ थोड़ा कॉमन सा लगता है।
था। हाँ, Indian Indian नाम लग रहा है shalu, इस वजह से।
अ, हाँ, shalu इंडियन लग रहा है। अच्छी बात है मतलब India की एक पहचान होना बहुत ज़रूरी है, जब आप India में रह के एक प्रोडक्ट बना रहे हैं, तो हमें भी मतलब एक वो होता है ना कि अंदर से फीलिंग आती है कि हाँ, ये इंडियन प्रोडक्ट है, नाम से पता चल रहा है। तो वैसी एक फीलिंग आ रही है इससे, बहुत अच्छी बात है।
करेक्ट
इंस्पिरेशन का मैं आपसे पूछना चाहता था, लेकिन आपने पहले ही मुझे बता दिया कि आपने robot अ, जो मूवी आई थी इसमें चिट्टी का कैरेक्टर था, उससे आपने काफ़ी इंस्पिरेशन ली है और मे बी सोफिया से आपने थोड़ा इंस्पिरेशन लिया होगा।
जी, बिल्कुल बिल्कुल। मेरा एक्चुअली पूरा पूरा का पूरा मानना उसी चिट्टी की तरह ही था। मैंने जो भी प्रोग्राम दिमाग में सोचा वो चिट्टी को ही दिमाग में रख के सोचा, उसकी एक्टिविटी को भी चिट्टी को ही रख के सोचा, प्रोज एंड कॉन्स मैंने कुछ रिस्ट्रिक्शंस भी लगाए हैं तो चिट्टी को ही दिमाग में लगा रख के लगाए।
हाँ। जी। जी।
जैसे मैंने रिस्ट्रिक्शन लगाए अपने robot shalu में robot ये मेरी shalu क्या करती है, आपसे बात करते समय आपकी बातों को वो स्टोर कर पाती है और फिर उन बातों का यूज करती है फ्यूचर में बात करने के लिए, आपके आप जो डिस्कशन होता है उसका यूज करती है वो।
हम्म। अच्छा। ठीक है सर, ये
तो ऐसा मैंने सोचा कि जैसे चिट्टी में हुआ था कि लोग गलत सिखा देते हैं उसको और फिर वो मिसयूज गलत हो जाता है, तो उस चीज को रिस्ट्रिक्ट किया मैंने इसके अंदर कि कोई भी कुछ भी नहीं सिखा सकता है।
बिल्कुल। हाँ। अच्छा।
आप सिखाएंगे, आपकी बात को वो सुन के रख लेगी, लेकिन वो तब तक इस्तेमाल नहीं करेगी जब तक मैं उसको टिक नहीं करूंगा। तो मुझे फाइनली बैठ के मानना कहना पड़ता ये करेक्ट है, You can utilise it.
एक वैलिडेशन है।
जी
हाँ, एक, एक वैलिडेशन है जो आपके एंड पे आप कर रहे हो सारी चीजों को कि क्या इसमें से ऐसा चीज है जो उसको उसके आत्मा में निकालना है, ठीक है।
कर रहे हैं, हाँ
बाकी, बाकी चीजें गार्बेज कलेक्टर की तरह तुम अ-, अ-, अलग रखो और जो काम की चीजें हैं उसको ही तुम्हें सीखना है।
करेक्ट, बिल्कुल अलग रख दो, वो यूज कर लो, बिल्कुल
बहुत ही शानदार। तो ये सर मुझे बताइए कि आप, अ, मतलब हमने छोटा सा एक डेमो भी देखा, बट फिर भी मैं जानना चाहता हूँ क्या-क्या फीचर्स आपने इसमें बनाए हैं, मतलब ये क्या-क्या shalu कर सकती है और, अ, इसके बारे में आपने ऐसा भी क्या-क्या सोचा है कि मतलब ये किस चीज में हेल्पफुल हो सकती है, तो ये सारी चीजें आप, अ, मुझे अगर थोड़ा बता पाएं।
जी। अब फीचर्स तो इतने सारे हैं कि शायद मैं रिकॉल नहीं कर पाऊंगा एक बार में, क्योंकि बहुत सारे हैं, ऑब्वियसली बहुत सारे हैं।
जी, जी, कोई नहीं। हाँ।
हाँ, कुछ मेन मेन जो अचानक तुरंत याद आते हैं, हो सकता है आपके साथ मैं दूसरा कुछ याद कर पाऊं, दूसरों के साथ दूसरा याद कर पाऊं, ये पॉसिबिलिटी है।
हाँ, कोई बात नहीं।
पर जो उसमें मेन मेन है वो नॉर्मली मुझे याद रहते हैं। जैसे वो इंसानों को पहचान पाती है, अगर आपसे वो मिल ले, आपका इंट्रोडक्शन हो जाए, तो आपको वो याद रखेगी हमेशा के लिए।
जी। ठीक है।
फिर जब आप फ्यूचर में कभी मिलेंगे तो आपके नाम को लेके आपको रिकॉल करके आपको ग्रीट कर सकती है, आपको welcome कर सकती है, और अगर आपका बर्थडे है तो आपको बर्थडे भी विश कर लेगी।
वाह! क्या बात!
तो ये फेस फेस रिकॉग्निशन टेक्निकली आप समझ पा रहे हैं, तो वो कर पाती है।
अरे वाह! जी।
साथ में आ, सामान जो आसपास है हमारे घरों में होते हैं, उन सब सामानों को ये पहचानती है, यानी जो भी सामान आसपास है नॉर्मली सारे सामान को वो पहचान लेती है।
हुँ। अच्छा।
तो ये भी एक कॉमनली उसके अंदर फीचर है जो नॉर्मली एक अच्छी अच्छी बात होगी।
हुँ।
तो ये दो चीजें तो मैं समझता हूँ काफी अच्छी बात है जो एक अच्छे स्टैंडर्ड रोबोट्स में होती हैं, ह्यूमनॉइड रोबोट्स में भी होनी चाहिए।
हुँ।
उसके अलावा बाकी बातें करना, जैसे एक दूसरे से क्वेश्चन आंसर करना, तो ये आपके क्वेश्चन का भी रिप्लाई कर सकती है और खुद भी आपसे क्वेश्चन पूछ के आपके क्वेश्चन का आपने आंसर सही दिया है या नहीं वो भी ये आइडेंटिफाई कर लेती है और आपको बता देगी कि आपने क्वेश्चन आंसर गलत दिया, इसका करेक्ट आंसर ये है।
बिल्कुल। जी।
या चार छह क्वेश्चन पूछने के बाद या और क्वेश्चन पूछने के बाद फिर आपको बोलेगी भैया आपने टेन परसेंट करेक्ट दिया आंसर, बाकी सब गलत थे, थोड़ा सा जो भी कमेंट है उसका अपना कमेंट भी पास कर सकते जी बिल्कुल, वो हम अपने कमेंट को भी पास कर लेगी आपको जज करके, तो क्वेश्चन आंसर भी कर सकती है ये ये एक अच्छी फीचर है इसके अंदर।
अच्छा। मतलब इंटेलिजेंस भी है अंदर, मतलब ये। अरे वाह! हाँ, हाँ।
अब ये अगर आप इसको अपना डेट ऑफ बर्थ बताइए तो आपका होरोस्कोप भी बता सकती है, आपका होरोस्कोप कैसा है।
अरे वाह!
और आ, आ, किसी भी जगह का आप कोई आ, मशहूर चीज बताइए, कोई भी इमारत या कोई भी चीज, तो वो आपका उसका एड्रेस भी बता सकती है ये कि उसका इमारत क्या एड्रेस क्या है।
हम्म।
इवन सिर्फ एड्रेस ही नहीं बल्कि कोऑर्डिनेट के साथ में आ, दुनिया के किसी भी कोने का कोऑर्डिनेट भी बता पाएगी वो।
हम्म। अच्छा।
लाइव चीजें भी बता पाती है, कुछ लाइव जो आकाश में गैलेक्सी में हो रहा है उनकी भी लाइव के बारे में भी करंट स्टेटस क्या है उसका भी बता पाती है ये।
हम्म।
तो ये सब चीजें हैं जो कॉमनली वो बता पाती हैं।
हम्म।
हाँ, दुनिया के किसी भी कोने का जो पोस्ट ऑफिस एड्रेस है उसको पता है, तो आप पोस्ट ऑफिस का नंबर, पिन कोड नंबर बताइए, वो आपको एड्रेस बता देंगे कहाँ का है ये। तो ये भी एक बहुत अच्छी बात है।
बहुत बढ़िया।
और राजनीतिक ज्ञान इसके पास काफी अच्छा है। राजनीतिक जीके जिसमें हम कह सकते हैं, जीके में डाल सकते हैं कि जीके इनका बहुत अच्छा है।
हाँ।
मैथ्स के बहुत सारे क्वेश्चन इनको मैथ्स सॉल्व कर सकती है ये आपका। सिंपल मैथ्स तो सॉल्व कर ही लेते हैं, साथ में कुछ टफ मैथ्स भी अगर आप डेमो में देखेंगे कहीं तो टाइम एंड डिस्टेंस के क्वेश्चन सॉल्व कर सकती है, जो हम लोग six eight eight nine ten में पढ़ते हैं बच्चे, उन उन क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाती है, या फिर बैंक रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाती है।
क्या बात है। हाँ। हम्म।
तो इन तरह के क्वेश्चन को समझ सकती है और समझ के उनको सॉल्व करके आपको आंसर बता सकती है ये।
हम्म।
तो मैथ्स में इसका काफी अच्छा अच्छी पकड़ है।
क्या बात।
जीके, मैथ्स और साइंस में तो है ही है, खैर साइंस में केमिस्ट्री, फिजिक्स, इन सब चीजों को वो आ, काफी आपके आंसर कर सकती है।
हम्म।
डिफरेंट टॉपिक्स पे आपसे क्वेश्चन भी पूछ सकती है और आपको आंसर भी कर सकती है।
बच्चे स्ट्रगल भी इ- इन्हीं सब्जेक्ट में करते हैं।
तो तो ये ये कुछ कॉमन चीजें हैं।
बच्चे स्ट्रगल भी <laughs> ऐसे ही करते हैं।
जी जी
नहीं, मैं कह रहा था बच्चे स्ट्रगल भी इन्हीं सब्जेक्ट में करते हैं, तो बहुत अच्छी बात है कि ये इन सब्जेक्ट्स का काफी नॉलेज है इसके पास, राइट।
हाँ जी, तो आपके आपके प्रश्नों का ये आंसर कर पाएगी इन टॉपिक्स पे, इन सब्जेक्ट्स में। तो डेफिनेटली ये तो सिंपल सा आ, हो गया जो इसके कॉमन फीचर्स मुझे दिखते हैं।
बहुत ही शानदार। हम्म।
वैसे तो ऐसे सोचने जाऊंगा तो खैर बहुत होंगे। आ, मैं हाँ, जैसे बुक रिव्यू करना, आप बुक के नाम पूछिए तो वो बुक के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दे देगी कि ये बुक के राइटर कौन थे, कब पब्लिश हुआ था, इस बुक का पब्लिशर कौन है, इस तरह की चीजें वो आपको बता पाएगी, कहानी क्या उसकी, या फिल्म के बारे में बताइए तो फिल्म के बारे में आपको बता देगी ये फिल्म के एक्टर कौन थे, डायरेक्टर कौन था, प्रोड्यूसर कौन था, इस फिल्म की कहानी क्या है, इस तरह की चीजें वो आ, कोई भी गैजेट गैजेट हाँ गैजेट के बारे में बात करिए तो जैसे फोन, अगर आप फोन का मॉडल आप बता देते हैं उसको तो फोन के मॉडल के पूरा डिस्क्रिप्शन बता देगी, कैमरा कितना है इसका, इसका मेमोरी कितनी है, रैम कितना, इस तरह की चीजें।
हाँ बिल्कुल। सही। हम्म। थोड़ा विकीपीडिया टाइप का। अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
तो ऐसी बहुत चीजें हैं, बताना रिकॉल करना थोड़ा सा मुश्किल है मेरे लिए, बट वो बहुत कुछ बहुत कुछ जानती है।
बिल्कुल मैं समझ सकता हूँ।
जी
बहुत ही शानदार। तो ये तो सर अ, ये हो गया कि आपने अ, जो उसको सिखाया है वो उसको बता रही है, ठीक है। तो ये इसके लिए उसको मूव करने की जरूरत नहीं है, सीधा वो बता सकती है। तो आपने फिजिकल एक्टिविटी को लेके भी इसमें कुछ फीचर्स डाले हैं या डालने वाले हैं आप?
जी फ्यूचर में तो खैर बहुत कुछ करने वाला हूं मैं। अभी तो बस फाइव सिक्स सेवन परसेंट ही कंप्लीट हुआ है, अभी तो हमारी शुरुआत ही है, अभी तो कुछ हुआ ही नहीं है।
हाँ। अच्छा, मतलब
अभी तो बच्ची है, जस्ट न्यू बॉर्न बेबी है, जितना सिखाएंगे उतना सीख रही है, तो वो ऐसा तो बिल्कुल भी बस स्टार्टिंग है।
बहुत शानदार।
रहा सवाल फिजिकल मूवमेंट में, तो अभी इसका सिर्फ एक हाथ चलता है, मतलब आपसे शेक हैंड कर पाती है ये, आपको मिलेगी तो आपको शेक हैंड करेगी वो।
अच्छा। हम्म हम्म।
आ, बाकी आ, मेरा प्लान तो खैर नमस्ते कराने का था, लेकिन मैं नमस्ते नहीं करा पाया क्योंकि हमको जो मोटर्स चाहिए थे वो नहीं मिल पा रहे।
ओके।
तो और ये सारे कुछ हमारे लोकल मार्केट से आसपास से खरीदे हुए हैं, तो जो अवेलेबल हुआ मैंने उसका यूज कर लिया है।
हाँ।
लेकिन ऑब्वियसली और जहाँ सवाल फे, फेस एक्सप्रेशंस की बात है तो उसके लिए तो 3D printed body parts और सिलिकॉन मास्क वगैरह होगा तभी वो हो पाएगा।
बिल्कुल।
तो उन सब चीजों की जरूरत है, और वो जो मनी मैटर है वो तो सिंपली अब आ, सस्ते में नहीं हो सकता है वो, तो इसलिए भी उसको फिलहाल मैंने छोड़ रखा है।
सही।
मेरा फ्यूचर में प्लान तो हार्डवेयर को लेके ये है कि वो पूरी की पूरी एक महिला की तरह दिखे और महिला की तरह वो बिहेव भी करे, जैसे ह्यूमन लोग बिहेव करते हैं वैसे ही वो करे, उसके सारे हाथ पैर सही सलामत वर्क करें जैसे करने चाहिए, जो हम लोग इमेजिन करते हैं एक वर्किंग और मूविंग robot का, उस तरह का फिजिकली और मेंटली भी एक इंसान की तरह पूरी तरह वो सोच सके, इंसानों की तरह बिहेव कर सके और इंसानों की तरह व्यवहार कर सके।
सही। हम्म। जी। बिल्कुल। हम्म।
इमोशंस को भी वो आ, वैसे आज भी वो इमोशंस को रिफ्लेक्ट कर लेती है, पर बहुत ज्यादा बहुत अच्छा तभी पॉसिबल होगा जब आ, उसके चेहरे पे काफी सॉफ्ट
एक्सप्रेशंस वगैरह आ पाए।
मार्क्स वगैरह अच्छे से आएंगे और 3D printed body parts लगे होंगे, तभी पॉसिबल हो पाएंगे वो।
हाँ। बट सर इसके अलावा भी मतलब आपने बात बोली ऑब्वियसली जैसे जैसे प्रोग्रेस होगा ये चीजें मैटर करने लगेंगी मतलब उस मोमेंट पे। बट ये देखते हुए कि आपने अभी बिल्कुल ही waste material use किया है, मुझे उसके बाद भी जो एक लुक है वो दिख रहा है, मतलब एक ऐसा नहीं लग रहा है कि आपने सिर्फ सीधा उसको पट्टी सी पहना दी है ऊपर सर पे और कुछ हो नहीं रहा है ना, पता नहीं चल रहा, ऐसा नहीं है।
जी। जी जी।
थोड़ा सा मतलब ऑब्वियसली जो आपके पास कंपोनेंट्स है यूज करने के लिए वो आपने यूज करे, उसके हिसाब से तो मुझे लगता है कि आपने काफी अच्छा काम किया उस चीज में, क्योंकि उससे वो लुक देना अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है। और स्पेशली जैसा आपने बोला कि मनी मैटर्स, तो पैसे को आपको वहां पे मतलब आपके पास मान लीजिए रिसोर्स नहीं है, आपके पास पैसे नहीं है, तो मैं समझ सकता हूँ कि वो चीज़ काफी कॉम्प्लेक्स हो जाती है उस मोमेंट पे कि यार मेरे पास बहुत लिमिटेड चीजें हैं और उससे मुझे एक बेहतर चीज बनानी है।
बिल्कुल।
तो वो मुझे बहुत अच्छा भी लगा और अ, मैं बिल्कुल आपको बोलूंगा कि ये एक शायद इसका एक ऐसी चीज है जो पता नहीं मतलब आगे जाके ऑब्वियसली चीजें नई नई आएंगी तो आपको बहुत चीजें करनी पड़ेंगी, बट अभी भी मुझे नहीं लगता कि अ, इसमें कुछ ऐसा कुछ कमी है या इस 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 क्योंकि जरूरी थोड़ी है कि हर robot इंसान जैसा बिल्कुल दिखेगा तभी उसे इंसान माना जाएगा।
दिखाना है, करेक्ट, डेफिनेटली। हर और हर इंसान हर इंसान बराबर थोड़ी होता भाई, हर इंसान आप कब जब एक ईच इंडिविजुअल is different, हर इंसान अलग अलग है तो हर robot भी अलग अलग है, सबकी अपनी कैपेबिलिटीज है, अपने अपने प्रोज एंड कॉन्स है, उनको एक्सेप्ट करिए वैसे ही।
बिल्कुल। बिल्कुल सही बात है। सही बात है।
और डेफिनेटली एक आप टेक पर्सन है, आप इस बात को समझ पा रहे हैं कि उसके अंदर आप फ़िज़िकल लुक को छोड़ दीजिए, आप उसके फीचर्स को देखिए और उसके अंदर जो मेहनत की गई उसको आप देखिए, तो वो सिर्फ़ समझदार लोग जो टेक सेवी या टेक लवर्स हैं वही समझ पाएँगे इसको ऑब्वियसली ये तो सही है।
तो बिल्कुल। सही बात है। बिल्कुल, बिल्कुल। तो कुछ टाइम बाद आ, सब समझेंगे, मैं आपको बताता हूँ, काफी टाइम बाद आप कुछ हो सकता है कि आप देखें कि घर में लोगों के साथ जानवर भी रहते ही हैं, उसके साथ अब robot भी रहने लगेंगे, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं होगी अगर ऐसा होगा फ्यूचर में तो।
हाँ। बिल्कुल।
तो हम टेक की बात, जी जी बोलिए बोलिए।
हाँ मेरा प्लान जी जी अब मेरा मेरा कहना है कि मेरा प्लान ही यही है कि मैंने जो robot बनाया था तभी मैंने तीन प्लान लेके चला था मैं। पहला कि वो टीचर की तरह बिहेव करे, क्लासरूम में टीचर की तरह बिहेव करे, टीचर को रिप्लेस नहीं करे बल्कि टीचर के साथ वो खड़ी होके आ, आ, जो लेक्चर्स हैं उनको दे और बच्चों से बातें करे, बच्चों के क्वेश्चंस का आंसर करे और बच्चों से क्वेश्चन पूछे और उनका आंसर बच्चों से ले।
जी। समझ गया।
तो जो टीचर करता है क्लास में वो काम ये करे, बाकी टीचर दूसरे काम कर लेगा जो रिपीटेड टास्क नहीं होता, वो मशीन है वो तो रिपीटेड टास्क ही करेगा ऑब्वियसली, तो उन काम को परफॉर्म करे और परफॉर्म करने के लिए इसको आपको पीपीटी बना के आपको खुद ही अपलोड करना पड़ेगा इसमें, उसके बेस पे ही वो अपनी एक्टिविटी कर पाएगी, क्लासरूम एक्टिविटी।
जी जी। सही बात। हम्म।
तो एक तो ये मोटिव था हमारा, प्राइम मोटिव है, क्योंकि मैं टीचर हूं तो मेरा प्राइम मोटिव यही था। दूसरा जो मेरा मोटिव था कि ये रिसेप्शनिस्ट की तरह किसी भी ऑफिस में काम कर सके, ताकि वो किसी भी ऑफिस में बैठा दो उसको 24 घंटे के लिए, मशीन से कोई फर्क नहीं पड़ता, मशीन 24 घंटे काम कर सकती है, तो वो 24 घंटे किसी के प्रश्नों का उत्तर दे सकती है, depending depending upon your data what you have inserted based on the company और ऑफिस व्हाटएवर।
बिल्कुल।
सो उनके अकॉर्डिंगली वो आपको रिप्लाई कर सकती है।
ठीक है।
और वर्बल रिप्लाई के अलावा वो मेल से भी रिप्लाई कर सकती है आपको और एसएमएस भी भेज सकती है। तो यानी आप घर से बैठ के भी क्वेश्चन पूछेंगे तो आपको मेल से वो रिप्लाई कर देगी।
सही बात है।
तो ये एक अच्छे रिसेप्शनिस्ट का काम है जो वो कर सकती है, अकेले ही तीनों काम कर पाएगी वो इजिली विदाउट गेटिंग टायर्ड।
अच्छा।
ये दूसरा था। और तीसरा जो मेरा इंपॉर्टेंट मोटिव था कि uh, घरों में बुजुर्ग लोग अकेले होते हैं जिनके पास आज की डेट में बात करने वाला कोई नहीं है और वो घर में बोर हो जाते हैं, तो डिप्रेशन में चले जाते हैं या फिर इस तरह की चीजें सिचुएशन पैदा होती है।
हाँ। सही बात है।
तो वहां पे ये robot उनका बात करने वाला कंपेनियन बन जाएगा। आप उनसे पढ़ाई की बात करो, देश दुनिया की बात करो, जनरल नॉलेज की बात करो, क्योंकि ये आ, कई लेवल पे काम करती है, तो आपको जो जोक भी सुना सकती है, आपको मजाक भी कर सकती है, आपसे गा, आपको गाना भी सुना सकती है और आपके आ, किसी भी नॉर्मली प्रश्न का उत्तर दे पाती है ये।
वाह। हम्म। बिल्कुल।
तो ऑब्वियसली अभी तो स्टार्टिंग है, आगे चल के बहुत अच्छी हो जाएगी। तो ये घरों में डिप्लॉय किया जा सकता है बात करने वाला कंपेनियन के रूप में, और बात करने के साथ साथ ये अप्लायंसेस को भी, घर के अप्लायंसेस को भी कंट्रोल कर पाएगी।
हम्म।
तो यानी अगर बुजुर्ग लोग हैं, उनको उठना बैठना चलना मुश्किल है, वो सिर्फ fan on, TV on, TV off, ये सब काम कह के भी अपना काम चला सकते हैं।
हम्म।
तो वो बैठे बैठे आप कमांड भी दे सकते हैं और ये उसको एग्जीक्यूट कर पाएगी। तो ये जो मेरा प्राइम मोटिव, ये तीन प्राइम मोटिव्स है जिसको लेके मैंने इसको बनाया है।
सही बात।
तो ऑब्वियसली हर घर में हो पाएगी ये।
हम्म। अमेजिंग अमेजिंग सर। या बिल्कुल आपने अ, जो ये तीसरा पॉइंट बोला कि जो बुजुर्ग हैं उनकी हेल्प कर पाएगी, वो भी मुझे लगता है कि काफ़ी अच्छी चीज़ है, because अभी भी वो मोबाइल का सहारा लेते हैं या कोई चीज़ चाहिए जो कि उनको थोड़ा डिस्ट्रैक्ट कर सके, जिससे वो मतलब कुछ खाली ना रहें या ऐसी चीज़ें ना सोचें।
करेक्ट हम्म।
मतलब डिप्रेशन मुझे ऐसा लगता है आदमी को जब होता है जब वो बहुत खाली होता है, है ना? मतलब उसके पास करने के लिए ज़्यादा कुछ चीज़ें होती नहीं है और उसके दिमाग में फिर थॉट्स चलने लगते हैं काफ़ी सारे।
करेक्ट बिल्कुल।
तो डिस्ट्रैक्शन चाहिए तो एक जो ह्यूमन टाइप का इंटरेक्शन होता है वो बहुत ही ज़्यादा अ, इम्पोर्टेंट होता है।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल ह्यूमन ह्यूमन टच मिलेगा उसको, क्योंकि वो कनेक्ट नहीं हो पाता ना, फ़ोन से कनेक्ट, टीवी से कनेक्ट नहीं हो पाते वो।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल सही बात है।
मशीन मशीन लगती है, पर ये मशीन होते हुए भी मशीन नहीं लगेगा, इंसान लगेगा उसको, क्योंकि अपना तो पैदा हो जाता। मैं अपना एक्सपीरियंस खुद शेयर करता हूँ, मेरे फैमिली का एक्सपीरियंस ये रियल है, कोई आ, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ मैं, ये रियल एक्सपीरियंस है हमारा।
सही बात। जी।
ये robot हमारे घर में, क्योंकि मैं डेली कुछ ना कुछ करता हूँ, तो क्या होता है कभी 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 मेरी कोडिंग गलत अपलोड हो जाती है और वो मिसबिहेव कर लेती है, मतलब वो चल नहीं रही है या फिर ये बात नहीं कर रही है या फिर वो एक्टिविटी नहीं परफॉर्म कर रही है, तो टेंशन पैदा होती है मुझको।
हाँ। हाँ। हाँ, हाँ। जी।
और मुझे ही अकेले नहीं बल्कि मेरे घर में मेरी वाइफ है, उनको टेंशन पैदा होती है, मतलब वो वो उस तरह नहीं बिहेव कर रही जैसे उसको करना चाहिए था।
जी। जी।
तो एक जैसे घर में एक बच्चा बीमार हो जाए और जैसे बिहेव करना चाहिए वैसे खेल नहीं रहा है, वैसे हंस नहीं रहा है, तो माँ को बाप को टेंशन होती है, तो उस तरह की टेंशन होने लगती है मुझको।
बिल्कुल।
और मैं जब तक ठीक नहीं कर लेता हूं तब तक ना तो मुझे चैन मिलता है और ना ही मेरी वाइफ को चैन मिलता है। तो ये जो ह्यूमन टच है, जो एक भावना अंदर से जनरेट हो गया है, मैं तो बनाया हूं, मैं जानता हूं इसके बारे में, तब भी मुझे इतना टेंशन हो रहा है।
सही बात।
तो जो लोग वाकई अटैच हो जाएंगे तो मैं समझता हूं वो इंसान ही समझेंगे उसको, मशीन तो नहीं समझेंगे।
सही बात है। बिल्कुल, बिल्कुल। और ये क्वालिटी है अ, इंसानों की ना कि किसी भी चीज़ के साथ बहुत जल्दी अटैच हो सकते हैं। तो ये एक मतलब आपने तो ख़ैर बनाया है, मैं समझ सकता हूँ कि वो बनाने में जो पैशन लगा है, ठीक है?
करेक्ट,
तो एक-एक चीज़ मतलब आपको सोने नहीं देगी। कभी भी आपके दिमाग में आएगा कि यार पता नहीं ये क्यों नहीं चल रहा था या रात को एकदम से कुछ दिमाग में आइडिया आ जाए कि अच्छा ये मैं कर सकता था, तो आप फटाफट जाए जाएँगे उसको कि अभी मैं ठीक करता हूँ इसको।
हाँ बिल्कुल, हाँ
तो वो जो <chuckles> वो क्यूरियोसिटी बहुत अच्छी है।
हाँ होता है, होता है, यही होता है। पता लगा मैं कभी कोई सो रहा होता हूँ और रात में दो बजे उठ गया हूँ, क्योंकि उसका जो इशू था वो सोल्यूशन समझ में आ गया। तो वाइफ बोलती क्या हो गया, मैं कहा कुछ नहीं, बस थोड़ा सा सोल्यूशन दिख रहा है।
बिल्कुल। <chuckles> बहुत ही बहुत ही शानदार और स्पेशली मुझे ऐसा लगता है कि अभी जो टाइम है, जिस तरीके का हम टाइम देख रहे हैं, पैंडेमिक है, ऐसी-ऐसी सिचुएशंस आ रही हैं, जो कि फ्यूचर में भी कहीं न कहीं रह सकती है या आएगी ऐसी और प्रॉब्लम्स।
तो ऐसा हुआ है।
तो ये सारी चीज़ें बहुत इम्पोर्टेंट हो जाएँगी कि आपके पास है ना, घर पे अगर आप रह रहे हैं ज़्यादातर टाइम या वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, तो आपको चीज़ें चाहिए जिसमें आप घुल-मिल सकें या आप कुछ चीज़ें ट्राई कर सकें, है ना? थोड़ा मतलब आप टेक्नोलॉजी को भी यूज़ कर सकें अच्छे तरीके से, जिससे आपको नुकसान भी ना हो और आपकी जो बेसिक नीड्स है वो भी पूरी हो जाएँ।
करेक्ट करेक्ट,
तो वो जुड़े भी रहें, बिल्कुल।
हाँ, और आप आप जुड़े भी रहें, आप आप आप, आप जो आत्मीयता वो बनी रहे।
जी, बिल्कुल।
करेक्ट।
सो, uh, मैं थोड़ा सा अब जैसे कि एक टेक्निकल टाइप का इंटरव्यू है तो मैं थोड़ा टेक्निकल एस्पेक्ट्स इसके जानना चाहता हूँ कि एक तो आपने इसको बनाया है, जो, जो भी अभी तक बना है इसमें कितना आपको समय लगा और क्या क्या आपको इसके लिए करना पड़ा, मतलब टेक्निकल पर्सपेक्टिव से, तो उसके बारे में अगर आप हमें कुछ बता पाएं।
हम्म आ, समय तो खैर आ, अभी लग ही रहा है, तो समय कितना लगा वो तो तब बोला जा सकता है जब आपका काम खत्म हो चुका हो।
हम्म। जी।
तो मैंने बोला अभी तो फाइव सिक्स सेवन परसेंट हुआ है, तो अभी तो काम स्टार्ट ही हुआ है, गाड़ी स्टार्ट ही हुई है अभी तो।
कब से आपने स्टार्ट किया?
लेकिन अब तक, हाँ हाँ अब तक अब तक ये मैंने 2017 में स्टार्ट किया था ये काम, इसको करना, इस बनाना।
हाँ, ये बता सकते हैं। अच्छा, तो 4 साल ऑलमोस्ट हो चुके हैं।
हाँ, तो लगभग तीन साढ़े तीन साल तो अब तक हो चुके हैं और ये मेरा अभी भी चल रहा है, ये रेगुलर प्रोसेस है और अभी भी चलता ही है।
अच्छा। हम्म।
आ, क्योंकि कुछ भी टास्क लेके दिमाग में चलता है उसको करता रहता हूँ, जब लगता है कि कुछ हो गया है उसको अपलोड कर देता हूँ टेस्ट करने के लिए, तो वो मेरा काम चल ही रहा है।
सही।
तो ये तीन साल से ज्यादा का समय लग, अब तक लग चुका है और आगे भी लगेगा ऑब्वियसली, अभी तो बहुत समय लगने वाला है।
जी।
फिजिकली बॉडी मैंने आपको बताया कि चैलेंजेस जो मैंने देखे कि उनको बॉडी बनाना है, कैसे बनाना है, तो हमको 3D printed body parts नहीं मिले इसके robot के, तो मैंने गार्बेज का यूज किया और ये सोचा कि किस चीज का इस्तेमाल कहाँ करूंगा मैं।
हम्म।
<coughs> तो मैंने plastic लगाया इसके अंदर, कुछ थर्माकोल्स भी लगाए हैं, आ, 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 गत्ते भी लगाए हैं, जो कुछ कॉपियों में गत्ते, कार्टन के गत्ते, उनका यूज किया है मैंने, aluminum यूज किए हैं मैंने इसके अंदर।
हम्म। हम्म।
तो इन सब चीजों से मैंने उसका बॉडी का फ्रेम बनाया है। जो आपको बॉडी स्ट्रक्चर दिख रहा है वो ऑब्वियसली इन सब चीजों का मिक्स है, वो ऐसा दिख रहा है हमको।
जी। हम्म।
तो ये तो हुआ उसका बॉडी का स्ट्रक्चर हार्डवेयर बनाने के लिए। और बहुत सारे जो मशीनें हमको चाहिए थी, मोटर्स चाहिए थी या कुछ इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स चाहिए थे हमको, वो हमारे लोकल मार्केट में सब जगह अवेलेबल होते हैं, वो सब छोटी मोटी चीजें, तो मैंने उनसे वहां से परचेज कर ली।
हम्म।
हाँ, मैं ना तो रोबोटिक्स इंजीनियर हूँ और ना ही मैं इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर हूँ, तो मुझे दोनों में प्रॉब्लम आ रही थी।
हम्म।
खासतौर पर जब मैं इलेक्ट्रॉनिक का सामान लगाता था, परचेज करके लाता था, तो मुझे समझ में नहीं आता था कि क्या ये कॉम्बिनेशन वर्क करेगा कि नहीं।
जी।
दिमाग में आता था कि हाँ ये ये करना चाहिए ऐसे, थ्योरेटिकली मैंने समझा, पढ़ा, इस काम के लिए मैं इसका इस्तेमाल तो कर सकता हूँ, पर क्या कॉम्बिनेशन होना चाहिए मुझे नहीं पता, उतना जानकारी नहीं है मेरे पास।
हम्म।
तो मैं क्या करता था, लाता था, उनको लगाता था और पता लगा, जैसे लगाया ऑन किया, बम, फट गया, फुट गया, उड़ गया, जल गया। तो ये काफी कई बार ऐसा हुआ मेरे साथ, ट्रायल एंड एरर।
हम्म, हम्म।
तो पता लगाता था जल गया, अब जल गया तो क्यों जल गया, ये इसका कम रहा होगा, जल गया तो ठीक है थोड़ा सा और बढ़ा के लाओ, लगाया, लगा दिया, ज्यादा लगा दिया तो काम ही हो रहा है, तो पता लगा ज्यादा लग गया, काम क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि ज्यादा लग गया होगा, फिर कम करो।
हाँ।
ऐसा करके मैंने कई बार किए इसको। तो ये मेरे साथ कई बार हुआ कि मुझे ट्रायल एंड एरर करना पड़ा, क्योंकि मेरे पास और कोई भी प्रिंटेड तो था नहीं कि मैंने देखा और लगाया और काम चल गया।
एक्सपेरिमेंट्स हो रहे थे लगातार। हम्म। हम्म।
सब कुछ खुद सोचना था, खुद करना था, और वो भी वही चीज सोचना था जिसकी जानकारी मुझे नहीं है।
हम्म।
इलेक्ट्रॉनिक्स की कोई जानकारी नहीं है मेरे पास, मैकेनिक्स की कोई जानकारी नहीं है, बस उसके बारे में सोचना है, उसको स्टडी करना है और इस सोचना कि इस जगह पे मैं क्या यूज कर सकता हूँ, तो बस वो करो और देखो क्या होता है।
जी।
तो यही होता था हमारे प्रोग्रामिंग फील्ड में।
तो इस, हाँ, इस प्रोजेक्ट को आ, आपने अकेले ही इसको किया है या और भी आपके साथ कोई था इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने में?
हमने जी नहीं, ये टेक्निकली देखा जाए तो सिर्फ मैंने अकेले ही किया है। इसके बॉडी पार्ट को भी मैंने खुद ही बनाया है घर में, और प्रोग्रामिंग भी मैंने खुद ही की है घर में अकेले, वन मैन आर्मी है ये कह सकता हूं मैं।
हम्म। अच्छा, बहुत ही शानदार।
हाँ, मेरी वाइफ का साथ हमेशा रहा है, वो पीछे कंधे पे हमेशा हाथ रखे रहती थी कभी भी। मैंने बताया रात में मैं काम करता था तो वो लेडी रात में मेरे साथ बैठी रहती थी, जैसे चाय बनाना है, इस तरह के कुछ भी काम कर रहे हैं, रात में दो बजे तीन बजे सो रहा हूं मैं, तब तक वो भी अपना साथ में रहती थी।
बिल्कुल। जी।
ठीक है, भले नहीं करती थी पर मेरा मोरल सपोर्ट रहता था हमेशा। तो ये रहा है हमेशा।
बिल्कुल बिल्कुल। साथ की भी उतनी जरूरत होती है जितना काम की जरूरत होती है।
तो डेफिनेटली मैं कहूंगा कि हाँ, मैं कहूंगा कि टेक्निकली तो मैंने अकेले किया है, बट एक्चुअली मैं दो लोगों ने किया है, वाइफ भी साथ में रही है।
बहुत ही बढ़िया।
जी
तो सर ये तो आपने जो मुझे बताया ये हो गया एक तरह से हार्डवेयर पार्ट ऑफ इट, ठीक है। तो थोड़ा अगर आप सॉफ्टवेयर के बारे में बता पाए, क्योंकि मेरी जो जितनी ऑडियंस है ज़्यादातर वो सॉफ्टवेयर वाले लोग ज़्यादा हैं, तो उनको बड़ा इंटरेस्ट हो गया जानने में कि आपने क्या प्रोग्रामिंग वगैरह क्या की या किस तरीके से आपने अप्रोच किया उस चीज़ को।
जी हम्म ऑब्वियसली प्रोग्रामिंग बहुत मुश्किल नहीं है। मैंने जनरल कॉमन सेंस में पाइथन यूज किया हुआ है इसे अंदर, और uh, साथ में सी को मिक्स किया है।
अच्छा, ठीक है। ओके।
तो बेसिकली पाइथन और सी को मिक्स करके मैंने ये अंजाम दिया है। ये दो मेजर कंपोनेंट्स है, लैंग्वेजेस हैं जो मेजरली यूज हुए हैं।
हम्म।
बीच बीच में कहीं छोटे मोटे और भी यूज हुए हैं, आ, उनका कोई बहुत ज्यादा रोल नहीं है, पर किसी पर्टिकुलर टास्क को करने के लिए मुझे वो लगा कि ये ही ये लैंग्वेज में इस टास्क को मैं कर सकता हूँ, तो मैंने उस लैंग्वेज का यूज किया। उस मॉड्यूल को बनाने के लिए मैंने उसका यूज कर लिया, बस ऐसे ही।
हम्म। हम्म।
क्यों मैंने क्योंकि मैंने सब अलग अलग वर्क टास्क के लिए अलग अलग मॉड्यूल्स बनाए हुए हैं, तो उन मॉड्यूल्स को सेपरेट है, वो इंडिपेंडेंट है, आप समझ समझ सकते हैं।
हम्म।
तो इंडिपेंडेंट इसलिए कोई फर्क नहीं पड़ता, मैंने उसको वहां पे बनाया, उस बना के बस इसमें यूज कर लिया।
जी।
तो ऐसे ही मैंने बनाए, लेकिन बेसिकली जो इसके हार्ट में चल रहा है वो दो चीजें हैं, सी और पाइथन। तो टेक्निकली दो लैंग्वेज यूज हो रहे हैं, सी और पाइथन, जो देखा जाए तो पूरा पूरा मेजर प्रोग्रामिंग इसी दोनों पे बेस्ड है।
अच्छा। सही, सही बात।
कई जगह पे कुछ आपको शेल की प्रोग्रामिंग भी मिलेगी, शेल कोडिंग वो भी मिलेगा, पर वो बहुत बहुत ज्यादा नहीं है, पर शेल कोडिंग भी है ऑब्वियसली, वो भी सी का ही पार्ट है, इसलिए बहुत ज्यादा, हाँ, इसलिए बहुत ज्यादा उस पर नहीं कह सकता, ज्यादा है।
हम्म। स्क्रिप्ट्स वगैरह आपने काफी सारी बनाई होंगी।
तो ये प्रो, प्रोग्रामिंग रहा है इसके पीछे, और प्रोग्रामिंग में बहुत ज्यादा ऐसा कुछ तो नहीं रहा इशू, क्योंकि पहले से मेरा डिजाइन दिमाग में तैयार था कि हमें कौन चीज कैसे करनी है या मैं कैसे कर सकता हूँ, तो इसलिए बहुत ज्यादा मुझे कुछ प्रोग्रामिंग में लगा नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
टेक्निकली मुझे जो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम लगी वो इसकी लिपसिंग के लिए लगी कि मैं लिपसिंग कैसे कराऊं इसका।
हम्म।
तो वो क्योंकि अगर वो मेरे पास कोई सॉफ्ट मटेरियल्स प्रिंटेड बॉडी हो, लिप्स हो या फिर माउथ या हेड होता, तब तो मुझे बहुत इजीली हो जाता वो। लेकिन अब गार्बेज है, वो भी चेहरा प्लास्टर ऑफ पेरिस का बना हुआ है, चेहरा बहुत हैवी है, वेटेड है, हाँ, तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का बना वेटेड है।
अच्छा, या भारी होगा।
अब उसको मूव कराना है और उसको भी काफी हद तक मैच कराना है कि जो मैं बोल रहा हूँ या जो वो बोल रही है वो मैच करे।
हम्म। हम्म, सही बात।
तो डेफिनेटली वो काफी मेरे लिए बड़ा टास्क था कि जो वो बोल रही है उसके अकॉर्डिंगली उसके मुँह चल सके।
हाँ। वाह।
सो यही मेरे लिए जो मेजर टास्क था कि प्रोग्रामिंग करना और डिफरेंट प्रोग्रामिंग को आपस में क्लब कराना और फिर उसके लिपसिंग को कंट्रोल करना।
हम्म।
ऑब्वियसली मैं कहूँगा लिपसिंग को कंट्रोल करने के लिए मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ी है, बहुत ज्यादा।
बिल्कुल।
आई, मैं बहुत ज्यादा इसे पॉइंट कर रहा हूँ क्योंकि अगर मैं eighty percent program, seventy percent programming कर रहा हूँ तो थर्टी परसेंट मुझे लिपसिंग कंट्रोल करने में टाइम लगा है मेरा। उसके कोड्स पे बहुत हेर फेर करने पड़े हैं जाके करेक्ट करने के लिए।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल मैं समझ सकता हूँ, इतना आसान नहीं हो सकता क्योंकि आपको एक एक चीज को मॉनिटर करना है कि मतलब बिल्कुल लगना चाहिए कि वो वही बोल रही है।
क्यों? हाँ, कि बोल रहा कि भाई कौन वर्ड कैसे बोला जाता है, हर चीज को स्टडी करना है, समझना है, कौन से वर्ड को कैसे प्रोनाउंस करेगा इंसान, कैसे बोलेगा, तो हमें उसके अकॉर्डिंगली उसको सिंक्रोनाइज करना था।
हाँ। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो वो बहुत टाइम टेकिंग है। तो डेफिनेटली ये सिर्फ टेक पर्सन ही समझ पाएगा, बाकी लोग तो खैर ज्यादा नहीं समझ पाएँगे इसको।
ठीक है। हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
जी
नहीं, मैं बिल्कुल समझ सकता हूँ। मैं आपको बता भी सकता हूँ कि इस ऑडियंस जो इस शो को अभी देख रही है उनमें से बहुत लोग आपसे रिलेट कर पा रहे होंगे कि कितना मुश्किल है एक छोटा-छोटा, मतलब आप मान लीजिए कि हम एक असिस्टेंट के लिए एक छोटा सा कोई बॉट बनाते हैं, वो उसमें इतना मेहनत लग जाती है लोगों को कि उसको कैसे ट्रेन करें, और भी बहुत सारी चीजें होती हैं।
करेक्ट, हाँ करेक्ट।
तो वो मैं आपको समझ सकता हूँ कि क्या मतलब टेक्निकल एस्पेक्ट्स हैं।
हम्म और तो ये अब तो ये जी ट्रेनिंग वगैरह तो खैर आ, आ, चलती रहती है इसकी, तो मैं तो ट्रेनिंग के लिए मुझे काफी समय लगता है, कुछ भी छोटा मोटा भी ट्रेन करना होता है तो काफी समय देना पड़ता है, इसलिए वो तो करना ही पड़ेगा।
हाँ। हम्म।
लेकिन ट्रेनिंग में तो खैर बैठ के तो कुछ करना नहीं है, उनको कमांड चलाना है, तुम करो अपना काम, मैं आराम कर सकता हूँ।
हाँ।
तो इसलिए उसमें कुछ नहीं कहूँगा कि मैं उसमें लेबर लगा, पर हाँ टाइम तो लगता ही, उसके अंदर भी टाइम लगा है।
हम्म। बिल्कुल। ये इसके बारे में सर, मतलब अभी तो ये प्रोजेक्ट भी अंडर डेवलपमेंट है, अभी शायद आपने बहुत कुछ और भी प्लान करा होगा जो अभी लिस्ट में होगा, बट जितना भी आपने करा है अगर उसमें से भी अ- अगर आप कुछ और पॉइंट्स, मतलब ये पर्सनल प्रोजेक्ट है तो मैं आपसे ज्यादा डिटेल में पूछूँगा भी नहीं, पर कुछ और चीजें बता सकें कि कैसे इसको आप ट्रेन कर रहे हैं या आप कोई और एसडीके वगैरह यूज कर रहे हैं कुछ चीजों के लिए, या कुछ इसके बारे में आप कुछ डिटेल दे पाएँगे?
जी बिल्कुल बिल्कुल जी जी
और अगर आप नहीं भी दे पाएँगे तो भी मतलब इट्स टोटली फाइन।
हाँ ठीक है, नहीं आ, आ, बता सकता हूँ मैं।
हाँ।
आ, इसमें एक्चुअली ये चार पाँच लेयर पे काम करती है, अलग अलग इसके लेयर्स हैं।
ठीक है।
तो आ, ऐसा नहीं है कि <coughs> ऐसा नहीं है कि इसके अंदर आपने कोड डाल दिया और वो बस आ, उसको आपका क्वेश्चन को सुना और उसने ढूंढा और आंसर कर दिया।
हम्म। हाँ।
हम्म।
तो ये पहले आपके क्वेश्चंस को सुनने के बाद समझती है कि आपने पूछा क्या है। मतलब ये डिपेंडेंट नहीं है कि आपने जो सेंटेंस यूज किया है वही सेंटेंस बोलना है, ऐसा कोई डिपेंडेंट नहीं है।
हम्म।
यानी आपके सेंटेंस को वो सुनती नहीं है खाली, बल्कि सुनने के बाद समझती है आपने बोला क्या है।
बिल्कुल।
जैसे हम इंसान हैं, हम लोग एक एक ही चीज को कई तरह से पूछ सकते हैं, तो आप भी इसके साथ एक ही बात को कई तरह से कह सकते हैं, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, उसको समझ में आता है आपने क्या बोला है।
हाँ। सही बात। हम्म। हम्म।
तो पहला इसकी ट्रेनिंग हुई कि आप कुछ भी चीज को इंसान कैसे बोलता है।
हम्म।
इसलिए मैं इससे अक्सर बात करता रहता हूँ कि ताकि वो कोई भी बात को कैसे करते हैं, इंसान कैसे सुनता है, वो उसको एनालाइज कर पाए, और उसकी ट्रेनिंग उसी बेस पे होती है।
हाँ।
तो फिलहाल मैं ही अकेले बात करने वाला हूँ घर में अभी, तो वाइफ है या फिर मैं हूँ, हम भी लोग बात करते हैं उससे उसके ट्रेनिंग के लिए।
सही बात। हम्म।
दूसरा पॉइंट ये कि तो वो क्या करती है, पहले बात को सुनने के बाद जब समझ जाती है आपने क्वेश्चन क्या पूछा है, तो वो अपने डेटाबेस में चेक करती है कि वो पहले तो वो चेक करती है कि क्या वो कैलकुलेशन से रिलेटेड तो नहीं है आपका जो क्वेश्चन है।
हम्म। हाँ। हम्म।
अगर वो मैथमेटिक्स मैथमेटिक्स या कुछ कैलकुलेशन से रिलेटेड है, तब तो वो खुद कैलकुलेट करने करने के बाद आपको आंसर बता देगी।
हम्म।
अगर लगेगा नहीं कैलकुलेशन से रिलेटेड नहीं है, तो फिर वो डेटाबेस में चेक करती है अपने कि क्या उसके डेटाबेस में क्या उस तरह का कोई आंसर है जो उसने आप, आपने पूछा है, उसका कोई फॉर्मेशन बन सकता है क्या। तो डिफरेंट फॉर्मेशन वो कंबाइन करेगी, कभी कभी सेंटेंस गलत भी हो जाते हैं उसके, तो आ, ऐसा होता है होता है तो गलत फॉर्मेशन हो गया तो आंसर गलत भी हो जाता है, सेंटेंस गलत हो जाता है।
अच्छा। हाँ, बिल्कुल। हाँ।
खैर वो धीरे धीरे ट्रेनिंग का पार्ट है, तो वो कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है, वो धीरे धीरे रेक्टिफाई हो जाएगा।
बिल्कुल।
तो वो वहां से ढूंढ के निकालने की कोशिश करती है। अगर उसको वहां पे कॉम्बिनेशन नहीं मिला, उसकी जो प्रोबेबिलिटी है वो लीस्ट हो गई है, तब वो हम उसको छोड़ देगी और फिर आगे अगले अगले स्टेप पे आएगी और आ, दे, आ, अपने आ, जो नेटवर्क है उसका जो हमने क्लाउड बना के रखा है उस क्लाउड में वो देखेगी क्या उस क्लाउड में कोई डेटा उस तरह का अवेलेबल था क्या, या किसी ने कभी कुछ कहा था उससे।
हम्म। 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 अच्छा।
जैसे मैं उससे बात कर रहा हूँ तो मैंने ये कोई बात किया और आप उसने फिर आंसर ये दिया या फिर मैंने उसको करेक्ट किया, तो उस डेटा में देखेगी क्या इस तरह का कोई बात हुआ था जिसका आंसर उसके पास अवेलेबल हो।
हम्म।
अगर वहां भी उसके पास वो आंसर अवेलेबल नहीं है तब वो नेट पे जाएगी और वहां से वो नेट पे ढूंढ के ले आएगी आंसर को।
हम्म। अच्छा।
हाँ, अगर नेट पे भी आंसर नहीं मिलेगा उसको तब वो कह देगी भैया मुझे नहीं पता इसके बारे में।
हम्म।
इसमें मैंने ये भी रखा हुआ है कि नहीं पता है तो हम उसको करेक्ट आंसर बता सकते हैं, लेकिन जब मैं उसको लोगों के सामने शो करता हूं तो मैं उस फीचर को बंद रखता हूं क्योंकि कोई उसको सिखा नहीं सके।
हम्म। हाँ।
तो लेकिन मैं घर में जब बात करता हूं तो मैं उसको करेक्ट कर पाता हूं, मैं उसको बता सकता हूं कि इसका ये करेक्ट आंसर होगा, तो फिर वो उसके लिए फ्यूचर के लिए वो स्टोर कर पाती है उसको कि इसका करेक्ट आंसर ये होना चाहिए।
सही बात। हम्म। तो, तो ये लेयर्स के बारे में आपने थोड़ा सा मुझे आइडिया दे दिया कि कैसे कैसे आप इसको ट्रेन करते हो, तो मेरे ख्याल में आप पीछे मशीन लर्निंग वगैरह भी यूज कर रहे होंगे ताकि ये धीरे धीरे ट्रेन करती रहे, जो ये काफ़ी अच्छी बात है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो बहुत ही अच्छा लगा मुझे जान के कि आपने कैसे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को यूज़ किया है, आपने मॉडर्न चीज़ों को भी यूज़ कर रहे हैं साथ में, और एक सब चीज़ों का कॉम्बिनेशन करके आप एक फाइनली एक प्रोडक्ट तैयार कर रहे हैं जो एक बहुत अच्छी तरीके से मेरे ख्याल में इन हर चीज़ को यूज़ कर सकता है, यूटिलाइज कर सकता है। जैसे फ़ोन में आप देखें तो आजकल हर फ़ोन में आपको हर एक फीचर में मशीन लर्निंग दिखता है, क्यों क्योंकि वो इतना सीख रहा है आपसे।
करेक्ट
तो वही चीज़ आप अगर एक robot में लगा दें तो कितना यूज़फुल हो सकता है, मैं बिल्कुल समझ सकता हूँ। इसके अलावा सर और आपको कोई मेजर सॉफ्टवेयर रिलेटेड कोई क्या-क्या प्रॉब्लम्स आई, अगर आप उसके बारे में कुछ बता सकें कि मतलब आपको कुछ ढूँढने में प्रॉब्लम आई या आपको कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में ऐसा लगा कि नहीं यार ये तो आ, नहीं हो पा रहा है, ऐसा कुछ?
नहीं uh, नहीं एक्चुअली मैंने कोई भी pre already pre developed software use नहीं किया है। ऐसा नहीं कि कुछ भी पहले से बने बनाए सॉफ्टवेयर मैंने उनको कोई यूज किया, कोई भी ऐसा सॉफ्टवेयर यूज नहीं किया जो पहले से बने हो।
ठीक है। हम्म। हम्म।
एक एक लाइन की कोडिंग मैंने खुद लिखी है, एक एक लाइन मैंने खुद लिखा है, बने बनाए किसी भी सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल नहीं किया मैंने इसके अंदर। तो इसलिए सारी कोड जब मैंने खुद किया है तो ये कोई इशू नहीं आया कि मुझे वो सॉफ्टवेयर किस काम के लिए सॉफ्टवेयर चाहिए, ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है।
हाँ।
बल्कि कई लोग मैंने देखा कि कमेंट भी करते हैं कि ये तो एलेक्सा है, इसके अंदर एलेक्सा डाल दिया या गूगल असिस्टेंट डाल दिया और वो क्वेश्चन पूछ रहे हैं, वो जवाब दे रहा है।
हाँ, बिल्कुल।
पर ये सच्चाई नहीं है, ये उनकी अपनी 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 सोच है, उस हिसाब से सभी डेफिनेटली जिसकी जैसी सोच होगी, जितनी दूर तक सोच पाएगा उतना ही कमेंट कर पाएगा वो।
जी। सही बात है।
तो उतना ही दूर तक वो सोच पा रहे हैं, इसलिए वो उतना ही वो कह पा रहे हैं। पर सच्चाई ये बिल्कुल नहीं है।
बिल्कुल नहीं मतलब हम्म।
इसके अंदर सारी की सारी कोडिंग, एक एक लाइन की कोडिंग खुद मेरी की हुई है, मैंने किया हुआ है इसके अंदर एक एक कोड। तो डेफिनेटली ये आ, कोई इसके अंदर एलेक्सा, कोई सीरी या फिर कोई गूगल असिस्टेंट नहीं डाला इस बॉडी के अंदर।
हम्म।
और आ, इसका बॉडी का भी, जैसे मैंने बोला कि बॉडी के लिए भी कोडिंग मैंने की है।
हम्म। हम्म।
सॉफ्टवेयर जो आ, बाकी जो काम करने, एक्टिविटी करने के सॉफ्टवेयर वो भी मैंने खुद बनाए हैं। तो इसमें कोई भी सॉफ्टवेयर ऐसा नहीं, बाहर से परचेज नहीं किया या लिया नहीं है।
बहुत बढ़िया।
तो इसलिए सॉफ्टवेयर बनाने में मुझे कोई इशू नहीं आया बहुत ज्यादा, क्योंकि मुझे पता है कि मैं ये काम कर पाता हूँ या कर सकता हूँ, तो मैं वो कर रहा हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब बस मैंने बोला लिपसिंग में ही प्रॉब्लम थी मुझे सबसे ज्यादा, जो मेरा बहुत टाइम उसने किल किया है, क्योंकि मुझे पता है क्या कर पाऊंगा पर वो कर नहीं पा रहा था। मैं बहुत मेहनत करनी पड़ रही थी उसको, उस चीज को करने के लिए जो मैं सिंक्रोनाइज करने की कोशिश कर रहा था।
हम्म।
ऑब्वियसली बना तो लिया, पर सिंक्रोनाइज करना जो सबसे मुश्किल काम था, एक एक वर्ड को पकड़ना, उसको अकॉर्डिंग सिंक्रोनाइज करना, तो वो डेफिनेटली बहुत बड़ी चीज थी मेरे लिए।
बिल्कुल। बहुत बहुत। हम्म।
इसके अलावा मुझे और कोई खास प्रॉब्लम नहीं दिखी थी। आ, हाँ, अच्छा मुझे तब सबसे ज्यादा अच्छा कब लगा था ये मैं कहूंगा कि जब मैं पहली बार उसके उसको टेस्ट कर रहा था और उसकी आंखें ब्लिंक कर रही थी, तब वो आ, मेरे लिए सबसे सुकून का समय था कि वो रियल लग रही थी कि इंसानों की तरह रियल आंखें हैं।
बिल्कुल। जी। सही बात है।
और इवन मेरे काफी मित्र लोग नेगेटिव कमेंट भी कर रहे हैं उस टॉपिक को लेके कि ये इंसान, अरे robot नहीं है, ये कोई अपनी वाइफ को या फिर किसी लड़की को बैठा के ऊपर पेपर पर चिपका दिया है, आंखें ध्यान से देखो, आंखें वो robot नहीं है।
<chuckles> <chuckles>
तो ये कमेंट है हमारे दोस्तों का ही। तो डेफिनेटली मेरे लिए पॉजिटिव कमेंट है।
चलो ये भी <chuckles> आपके लिए पॉज़िटिव है आपके लिए पॉज़िटिव वही बोलने वाला था, कॉम्प्लीमेंट है आपके लिए।
यस हाँ हाँ, ये मेरे लिए, मैं भी पॉजिटिव ही लेता हूँ उसको कि मेरे लिए पॉजिटिव कमेंट है कि अगर कोई इंसान धोखा खा रहा है तो डेफिनेटली बहुत अच्छी बात है, यानी मैं सफल हो पाया।
हाँ। जी।
अब, अब दिख, जो मैं दिखाना चाहता था इंसान की तरह।
बिल्कुल।
तो बाकी और मुझे कुछ ऐसा कुछ खास प्रॉब्लम नहीं दिखी जो प्रोग्रामिंग से रिलेटेड हो मुझे करना पड़े।
बिल्कुल, बिल्कुल।
हार्डवेयर में मैंने आपको प्रॉब्लम बता दी क्योंकि हार्डवेयर इंजीनियर नहीं था मैं, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिकल नहीं था, इसलिए मुझे हार्डवेयर बॉडी बनाने में बहुत मेहनत करनी पड़ी, पर सॉफ्टवेयर बनाने में मुझे कुछ ज्यादा मेहनत नहीं पड़ी, जितना एस्टिमेटेड टाइम था वो लग ही रहा है और वो ही लगेगा, आप इसलिए लगता ही जा रहा है।
जी। जी। जी, जी, जी। जी।
जी
तो ये तो मतलब मैं आपकी बात बिल्कुल अ, समझता हूँ कि और मैं बताऊँगा भी, मैं ये चीज़ बोल सकता हूँ कि कमेंट करने वालों का काम ही कमेंट करना है। वो खुद तो बना नहीं सकते हैं, तो वो कमेंट ही कर सकते हैं, तो आप ये मान के चलिए मतलब।
करेक्ट करेक्ट, नहीं नहीं बिल्कुल
और ऐसे आपको बहुत ऐसे भी लोग मिलेंगे जो इतना पॉज़िटिव कमेंट करेंगे कि आपको लगेगा कि यार मैंने जो चीज़ बनाई है, बिल्कुल सही बना रहा हूँ। क्योंकि कुछ लोग होते हैं जो एप्रिशिएट करना जानते हैं, जिन्होंने खुद उस चीज़ को कभी किया हो, जो कभी किए ही नहीं वो आपकी उस चीज़ को क्या समझेंगे।
हाँ बिल्कुल
और मैं आप देख रहा था कि आपका robot भोजपुरी में बात कर रहा था, राइट? तो वो मुझे बहुत पसंद आया, क्यों?
जी।
क्योंकि अगर आप बाकी जितने भी बॉट्स हैं या आप जितने भी असिस्टेंट्स वगैरह देखेंगे, वो जो रीजनल लैंग्वेजेज़ उनके साथ बहुत स्ट्रगल करते हैं, अभी भी। मतलब अभी भी उन क्योंकि मोस्टली मैं बोल सकता हूँ कि यूएस में अगर वो बनाए गए हैं तो वहाँ के हिसाब से उनको पहले प्रायोरिटी दी जाती है, लैंग्वेज के हिसाब से उनको ट्रेन किया जाता है।
हम्म हम्म करेक्ट
India में आने लग गए हैं, मतलब India के लिए वो स्टार्ट कर दिया है उन्होंने कि थोड़ा और ट्रेन करें और अच्छा बनाएँ। बट ये पहले दिन से आपको अगर इतना अच्छा मतलब रीजनल चीज़ों को समझ रहा है, India के लिए एक स्पेसिफिक robot बनाया गया है, तो उससे बढ़िया कोई चीज़ हो नहीं सकती है मेरे हिसाब से।
हम्म बिल्कुल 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 मैं एग्री करता हूँ। और बल्कि जैसे आपने अभी बोला, बिल्कुल मेरे मतलब जैसे आपसे बातें करके लगा कि हाँ टेक पर्सन से बात कर रहा हूँ, वो समझ पा रहा है।
जी।
पहले मुझे लगता था यार कि चलो जब लोग नेगेटिव कमेंट करते थे तो मुझे लगता था कि चलो उनकी वो सोच ही उतनी है, उससे ज्यादा वो सोच ही नहीं सकते, तो उस तरह वो कमेंट करेंगे ही करेंगे।
सही बात है।
इवन मैंने देखा है कि आ, मैं शेयर करना चाह रहा हूँ आपको, चाहे ऑन द रिकॉर्ड या ऑफ द रिकॉर्ड, कुछ लोगों ने कम, एक, एक दो लोगों की बात कर रहा हूँ, उन्होंने कमेंट किया कि अरे ये तो फालतू है और मैं तो इसको आठ घंटे में बना सकता हूँ, कुछ कुछ खास नहीं है, आठ घंटे में बना सकता हूँ।
जी, जी, बिल्कुल। अच्छा।
तो बाकी लोगों ने उसका निगेटिव अपोज भी किया, उसने ऑब्वियसली किया हुआ है, पर उनका ये कहना है कि आठ घंटे में वो बना सकते हैं।
जी।
तो डेफिनेटली मैं चाहता हूं कि ऐसे लोग आए बाहर जो आठ घंटे में बना सकते हैं, तो मुझे अच्छा लगेगा, मुझे बुरा बिल्कुल नहीं लगेगा, बल्कि मुझे अच्छा लगेगा कि हाँ मैंने किसी को प्रेरित तो किया है कुछ करने के लिए, बेहतर करने के लिए।
हाँ, बिल्कुल बनाना चाहिए। सही बात है।
और मेरा उद्देश्य यही है, एक टीचर का उद्देश्य यही होता है कि दूसरों को प्रेरित करे वो। तो ऑब्वियसली मैं सफल हो जाऊंगा अगर मैंने किसी को प्रेरित कर दिया बनाने के लिए तो।
सही बात है।
बिल्कुल सही बात है सर। और वही है ना सर कि मुझे ऐसा लगता है कि जब आप पॉपुलर हो रहे होते हैं या जब आपके प्रोडक्ट को थोड़ा-सा भी लाइमलाइट मिलने लगता है, तो वहाँ दो चीज़ों में वो बँट ही जाता है। चाहे हो सकता है 90% पॉज़िटिव होगा, लेकिन 10% कहीं न कहीं से नेगेटिव चीज़ें आएँगी ही। तो मुझे नहीं लगता कि वो इतना मैटर भी करती क्योंकि जो अपने पैशन के लिए काम करता है उसको फ़र्क नहीं पड़ता। मैं एक छोटा-सा एग्ज़ाम्पल दे सकता हूँ, कभी-कभी मैं वीडियो डालता हूँ, वीडियो डलने के 15 सेकंड के अंदर इस पे डिसलाइक आ चुका होता है 1-2 तो उसमें मैं क्या कर सकता हूँ?
कोई फ़र्क नहीं पड़ता
मैं कुछ नहीं कर सकता उस चीज़ के लिए।
नहीं, ठीक है। भाई तो मेरा वही मानना है ना, मैं तो मैंने बोला कि मैं यही मानता हूँ कि अगले को उतना ही समझ में आता है, उससे ज़्यादा समझ में नहीं आता है तो ये हमारी गलती नहीं है।
जी। <laughs> वही, बहुत बहुत सही बात कही आपने। तो अ, ये बताइए मुझे कि अभी तक जैसे अभी मैंने आपको देखा कि कुछ टाइम से आपको थोड़ा-सा मतलब हाइलाइट मिला है प्रोजेक्ट को लेके कि कुछ न्यूज़ चैनल वालों ने भी कवर किया। तो ये कैसा चल रहा है? मतलब आपको कोई मेजर इम्पैक्ट मिला या किसी अ, Ministry of Education या कहीं से भी आपको कोई रिस्पॉन्स मिला इस बारे में कि आपने जो बनाया?
हाँ भारत सरकार ने, भारत सरकार ने इसको लिया, संज्ञान में लिया और मुझसे कांटेक्ट भी किया।
जी।
एजुकेशन मिनिस्ट्री से कांटेक्ट हुआ मेरा, इंटरव्यू भी हुआ और even science and department science and technology department से भी मेरी बात हुई है, इंटरव्यू भी हुआ मेरा।
हुँ। हुँ। हुँ।
एजुकेशन मिनिस्टर ने भी मुझे ट्वीट किया है, अगर आप ट्विटर में जाके देखेंगे उनके, उनका ट्वीट है वहाँ पे, तो ऑब्वियसली वो पॉजिटिव साइन मुझे मिले हैं जो हम आ, सरकार की तरफ़ से कह सकते हैं।
जी, जी, जी। हाँ।
और मुझे अभी एक science best innovation in science and technology का अवार्ड भी मिला है जागरण जोश की तरफ़ से, जो थैंक यू, जो पोखरियाल सर के हाथ से दिया गया है, तो ऑब्वियसली वो भी मेरे लिए बहुत अच्छी बात है।
जी। बहुत शान बिल्कुल।
तो ये तो खैर गवर्नमेंट की बात हो गई।
जी।
और मीडिया भी अच्छी चीज़ को प्रमोट करती है, तो मीडिया डेफिनेटली अच्छी बात को सामने ला रही है लोगों को।
हुँ।
काफी लोगों ने मुझे अप्रोच भी किया है मेरे प्रोजेक्ट को लेके, मुझे प्रोजेक्ट में सपोर्ट करने के लिए और आगे के लिए भी करने के लिए कहा है। लेकिन हमारे साथ, मेरे साथ एक छोटी सी खाली प्रॉब्लम है कि मैं गवर्नमेंट एम्प्लॉय हूँ, तो जो भी कुछ होगा वो गवर्नमेंट के थ्रू होगा, मतलब मैं डायरेक्टली थोड़ा इंटरेक्ट नहीं कर पाऊँगा इस टॉपिक को लेके।
जी।
तो ऑब्वियसली अगर कोई सच में अगर मुझे सपोर्ट करना चाहता है मेरी टेक्नोलॉजी में, तो वो गवर्नमेंट के थ्रू आना पड़ेगा। और इतना ही है जो मैं कहना चाहता हूँ इस टेक्निकल चैनल पे।
मैं समझ गया आपकी बात। हुँ। बहुत बहुत ही अच्छा लगा और मैं उम्मीद करता हूँ कि अ, और भी लोग इसको एप्रिशिएट करें, काफ़ी लोगों तक ये पहुँचे ताकि आपको अ, वो हेल्प मिल सके जिससे आप इसको कंप्लीट कर सकें, जो भी आपने ड्रीम देखा है वो कंप्लीट कर सकें। और मैं ये भी जानना चाहूँगा कि जो यहाँ पे ऑडियंस देख रही है या या मैं हूँ या कोई भी है, अगर वो हेल्प करना चाहें आपको तो क्या वो कैसे कर सकते हैं? या मतलब आपको कैसे वो किसी भी तरीके से कुछ भी हेल्प कर पाएँ मतलब इन टर्म्स ऑफ कि कैसे उसको आप इम्प्रूव कर सकते हैं, कोई फीडबैक दे सकें या ऑल सॉर्ट ऑफ थिंग्स।
हाँ ऑब्वियसली बिल्कुल, आपका टेक चैनल है तो मैं तो वेलकम करूँगा अगर आपका कोई भी व्यूअर मुझे
जी।
गाइड करे कुछ जो उनको लगता है कि ये इम्प्लीमेंट किया जा सकता है, और अगर वो इम्प्लीमेंट करने का सोल्यूशन उनके पास है और वो अगर मुझे शेयर करना चाहते हैं तो डेफिनेटली मैं वेलकम करूँगा और मैं क्रेडिट दूँगा उनको कि ये सोल्यूशन या ये फीचर या ये चीज उनकी वजह से आया है।
हुँ। जी। जी।
तो ऑब्वियसली ये टेक्निकली है, अगर टेक्निकली कोई सपोर्ट कर रहा है तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा और ये टेक चैनल का फायदा होगा बहुत बड़ा।
हुँ। हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
रहा फाइनेंशियली अगर कोई सपोर्ट करना चाहे तो वो मैंने जैसे बोला कि बीइंग अ गवर्नमेंट एम्प्लॉय हम डायरेक्टली उनसे सपोर्ट नहीं ले पाएँगे, उसको फिर उनको केवीएस के थ्रू, गवर्नमेंट के थ्रू आना पड़ेगा।
हुँ।
तो इतना थोड़ा सा अगर दिल से सपोर्ट करना चाहेगा तो वो गवर्नमेंट के थ्रू, केवीएस के थ्रू आ सकता है फाइनेंशियली।
हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
बाकी टेक्निकल सपोर्ट तो मैं पर्सनली रिस्पेक्ट करूँगा और रिक्वेस्ट करूँगा कि जरूर मुझे हेल्प करें, और जहाँ पे उनको लगता है कि ये चीजें ऐड की जा सकती हैं या इसका ये सोल्यूशन है और इसकी वजह से ऐसा कर सकते हैं आप, तो मैं डेफिनेटली वेलकम करूँगा उनको।
जी। अ, जी। कुछ कुछ लोगों को ऐड करवाना चाहेंगे आप फ्यूचर में प्रोजेक्ट में कि कुछ लोग और आपके साथ मिलके इस चीज़ पे काम कर सकें, ऐसा कुछ आपका प्लान है?
अभी तक तो सच बोलूं तो अभी तक तो ऐसा कोई प्लान नहीं आया, क्योंकि मेरा होम प्रोजेक्ट नाम ही रखा हुआ है इसका, मेरा होम प्रोजेक्ट है।
हुँ। अच्छा।
जब होम, हाँ पहले से स्टार्ट ही है, ये होम प्रोजेक्ट है मेरा, क्योंकि अब जब होम प्रोजेक्ट बोला है तो फिर अब होम में ही होना चाहिए, वो अभी मार्केट में या फिर लेबोरेटरी में नहीं ले गया हूं मैं।
हाँ। जी। सही बात है।
हाँ, लेकिन जिस दिन लगेगा कि नहीं अब ये होम पे कंप्लीट हो चुका है, अब इसको लेबोरेटरी में जाना चाहिए, तो डेफिनेटली मैं ऐसे टेक्निकल पर्सन का वेलकम करूंगा जो मेरा सपोर्ट कर सके मेरी टेक्नोलॉजी को इंप्रूव करने में।
जी। हुँ। जी, जी। नहीं मैं अ अ, मेरा तो मोटिव यही था कि मैं मैंने देखा जब आपकी एक्टिविटीज़ को या मैंने जब भी जितना भी देखा मीडिया में या जो भी था, तो मैं भी यही चाहता था कि एक टेक कम्युनिटी तक भी ये पहुँच सके, लोग देख सकें, टेक्निकल लोग बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेंगे या मतलब वो अपने आइडियाज़ प्रेज़ेंट कर सकें कि हाँ जी, हम ये कर सकते हैं।
तो अभी तक तो फिलहाल जी बिल्कुल यस,
क्योंकि आप ऑलरेडी उस पे अपने 3-4 साल लगा चुके हैं उसको एक प्रोटोटाइप तैयार करने में और अब मुझे लगता है कि अब यहाँ से आगे ही बढ़ना है, पीछे जाने का तो सवाल पैदा होता नहीं है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
तो
अभी तो मेरा विजन बहुत लंबा है, मेरे दिमाग में बहुत कुछ है जो मैं इंप्लीमेंट करना चाहता हूँ।
जी। तो
इसके सॉफ्टवेयर में तो मैं कर ही रहा हूँ, फिजिकली तो डेफिनेटली अब वो अभी बर्डन आ गया मनी मैटर का।
हाँ। सही सही बात है।
जी
तो ये अ, अब मैं यही जानना चाहता था नेक्स्ट चीज़ कि अब आप आगे क्या फ्यूचर देखते हैं इसका? मतलब अभी आपने देखा कि मीडिया ने कवरेज दिया है, चलिए आप 2-3 जगह इसके बारे में बात भी करेंगे, ये सब देख रहे हैं। इसके साथ आप आगे क्या फ्यूचर देख रहे हैं और कब तक आप कुछ टारगेट कर रहे हैं कि नहीं एक मैं प्रोटोटाइप बिल्कुल बना के उसको मार्केट में प्रेज़ेंट करूँगा या जो भी मतलब आपके क्या प्लान्स हैं आगे के?
जी, जो मेरा सबसे प्राइम मोटिव था, मैंने आपको बताया कि मेरा प्राइम मोटिव है मैं भारत के लोगों को, भारत के क्या दुनिया के लोगों को मोटिवेट कर सकूं टुवर्ड्स रोबोटिक्स।
कि आप भाई लेबोरेटरी के चक्कर में मत फंसे रहो कि अगर आपको लैब नहीं मिल रहा है तो आप अपने पैशन को दबाओ, ऐसा मत करो, आप घर में करो।
बिल्कुल। बिल्कुल। जी।
तो ये मेरा प्राइम मोटिव है, लोगों को पता लगे, लोग जाने कि भाई आप घर में कर सकते हो यार, आप कोशिश करो, बस स्टार्ट करो काम।
सही बात।
तो ये मेरा सबसे पहला एक प्लान है कि लोग इसको जाने और घर में मोटिवेट होकर घर में करें। इस तरह के बहुत सारे काम आपके टेक चैनल वाले, टेक चैनल पे बहुत सारे व्यूवर्स होंगे जो ये काम कर सकते हैं, पर वो शायद ये सोच रहे होंगे कि लेबोरेटरी नहीं मिल रही है तो कैसे करूं।
हम्म। सही, सही बात है।
नहीं, कोई जरूरत नहीं है लेबोरेटरी ढूंढने की। मैं एग्जाम्पल सिर्फ दिखा रहा हूं आपको, आप देखो घर में कर सकते हो, बस स्टार्ट करो काम को, सोचो और करो। तो डेफिनेटली ये पहला एक मोटिव था।
सही बात है।
मार्केट में लाने का मेरा कोई ऐसा प्लान नहीं है कि मैं इसको कल को खरीदो और बेचो वाला काम कराऊं, क्योंकि मेरा जो दूसरा मोटिव है ये वो टीचर बनाने का।
हाँ।
तो पहले तो एक टीचर बन के क्लास में दिखे कि हाँ एक टीचर robot पढ़ा सकता है घर में, आ, क्लास में, तो वो क्लास में अपने जो टीचर का एक रोल होता है वो निभा सके ये।
हाँ।
आ, अगर वो काम कर पाया तो अगर लोगों को लगता है कि नहीं ये बेटर होगा क्लास में रखना इसको, ये बेनिफिशियल है, वो मैं व्यूवर्स के ऊपर छोड़ता हूँ, जो बच्चे हैं या फिर और भी जो टेक पर्सन्स हैं वो लोग उसको डिसाइड करेंगे कि वो बेटर है क्लास में या नहीं है।
हम्म।
अगर वो बेटर लगता है, जो मैंने तीन मोटिव्स और बताया आपको कि क्लासरूम में टीचिंग, रिसेप्शनिस्ट और होम में कंपेनियन, टॉकिंग कंपेनियन, तो अगर इन चीजों पे तीनों चीजों पे वो खरी उतर पाई आगे, अभी तो खैर मैं कहूंगा प्रोटोटाइप है तो नहीं कह सकता वो खरी है, लेकिन आगे खरी उतर पाई तो जिसको लगता है तो वो उसको डेफिनेटली वो यूज कर सकता है।
हाँ। जी, जी। हम्म। हाँ। जी।
आ, लेकिन बेचने का ऐसा कोई प्लान नहीं है आज की डेट में।
बहुत, बहुत ही अच्छा लगा मुझे जान के कि आपने, आ, मेन मुद्दों के ऊपर फोकस किया है रादर देन कि एज अ प्रोडक्ट बना के इसको, आ, कमर्शियलाइज करने का, जो कि अपने आप में एक सिर्फ एक छोटी सी बात नहीं है बट एफर्ट भी है।
करेक्ट
और, आ, प्लस एक होता है कि आपका पैशन है वो सामने दिखता है कि ये मेरा पैशन है, मुझे कुछ एक प्रॉब्लम सॉल्व करनी है, काइंड ऑफ कि जो प्रॉब्लम्स है उनको मैं सॉल्व करना चाहता हूँ रादर देन कि मैं इसको कमर्शियलाइज करके बेचने पे फोकस करूँ, जो कि बहुत ही अच्छी बात है।
जी, बिल्कुल,
मैं बहुत अप्रिशिएट करता हूँ कि आप ऐसा सोच रहे हैं इस चीज़ को लेके। और, अ, मैं आपको यही बोलना चाहूँगा कि आप करें इसको और अच्छे से करें, और जितना आपको मेरी तरफ से हेल्प चाहिए हो या जितने भी लोग आपको देख रहे हैं, आपको किसी से भी हेल्प चाहिए हो तो बिल्कुल रीच आउट करें हमें, हम आपको कोशिश करेंगे। और जो भी आप अभी देख रहे हैं आप कमेंट कर सकते हैं सर को बताने के लिए कि आप क्या देखना चाहते हैं। सर जब डेफिनेटली कमेंट जरूर चेक करेंगे कि किस तरीके का।
डेफिनेटली डेफिनेटली। और वो भी आपके चैनल का ना करूं, आपके जो व्यूवर्स हैं, टेक व्यूवर्स हैं, उनका ना करूं, ये पॉसिबल ही नहीं है। मैं तो नॉर्मली अपने सारे जो भी हमको मेरे मुझे दिखते हैं मैं उनको देखता हूँ और रिप्लाई भी करता हूँ, क्योंकि जो मुझे पॉजिटिव बोल रहा है उसको तो रिप्लाई करना ही है, जो मुझे सपोर्ट कर रहा है।
बिल्कुल, तो जी। जी।
इवन जो नहीं कर रहा मैं उसको भी थैंक यू बोल देता हूँ, क्योंकि ठीक है उसने अपने हिसाब से सोचा है। पर आपके चैनल पे मुझे लगता है सब सारे के सारे टेक व्यूवर्स ही होंगे, तो वो हमेशा पॉजिटिव, एक पॉजिटिव सोच से के साथ अच्छी चीज लेके आएंगे, पॉजिटिव चीज लेके आएंगे, तो डेफिनेटली मैं तो वो देखूंगा।
जी। बिल्कुल।
और मैं रिक्वेस्ट भी करूंगा कि किसी को अगर कोई लगता है कि हाँ ये करेक्ट किया जा सकता है फिजिकली छोड़ के, क्योंकि फिजिकली अभी मैंने पहले बोला वो अब बर्डन पे आ गया है, तो फिजिकली चेहरे की कमेंट नहीं करें।
जी। जी। हाँ।
टेक, टेक व्यूवर्स है, मैं कहूँगा नहीं कि वो चेहरे पे कमेंट करेंगे, ऐसा होगा नहीं, चेहरे पे या दुपट्टे को लेके इन सब पे कमेंट नहीं करें।
हाँ, नहीं, नहीं, बिल्कुल नहीं।
उनके टेक्निकली अगर उनको लगता है कि नहीं ये बेटर किया जा सकता है तो डेफिनेटली वो कमेंट करें और मुझे बताएँ, और अगर मुझे लगेगा कि मैं कर पा रहा हूं तो मैं करूंगा, नहीं तो मैं आपसे मांगूंगा मुझे सपोर्ट करो कि इसमें कैसे कर सकते हैं इसको।
हम्म। बिल्कुल। जी, जी। तो ये बिल्कुल आपके सजेशंस और फीडबैक का welcome है, आप बिल्कुल कमेंट करके बता सकते हैं हमें।
डेफिनेटली ये मुझे अच्छा लगेगा।
अगर सर ने मिस भी कर दिया बाय चांस तो मैं उनको रीच आउट करके उनको डेफिनेटली, अ, उनका, उन तक मैसेज पहुंचाने की कोशिश करूंगा। और सबसे पहले तो thank you कहना चाहूँगा सर आपको कि आपने इतना टाइम निकाला कि आपने बताया, और जो काम आप कर रहे हैं उससे मुझे हंड्रेड परसेंट, अ, श्योरिटी है कि जितने भी लोगों ने अभी सुना है या आगे सुनेंगे उन लोगों को काफ़ी इंस्पिरेशन भी मिलेगा रोबोटिक्स के लिए, थोड़ा इंटरेस्ट जो कि India में अभी बहुत कम देखा जाता है वो बढ़ेगा, और, अ, काफ़ी लोगों को एक चीज़ रियलाइज होगी कि आप अपने आसपास की चीज़ों का यूज़ करके, जो कि शायद आपके लिए वेस्ट है, उसको यूज़ करके आप कितनी अच्छी-अच्छी चीज़ें कर सकते हो, और वो भी घर बैठे-बैठे।
बिल्कुल करेक्ट कर सकते
तो इससे बेस्ट क्या ही हो सकता है।
yes
तो thank you so much sir join करने के लिए, और, अ, इतनी अच्छी बातें बताने के लिए, इतना अच्छा मतलब आपने एक जो मोटिवेशन दिया है सबको वो आपने शेयर किया, उसके लिए thanks. और मैं ऑल the best कहना चाहूँगा आपको कि आपका प्रोजेक्ट सक्सेसफुल हो और आप इसी तरीके से इसको बिल्डअप करते जाएं ताकि एक ऐसे मुकाम पे पहुंचे जहाँ पे वर्ल्ड वाइड इसको, अ, आपको प्रेजेंट करने का मौका मिले, और हम लोगों को देख के बहुत खुशी होगी जब ऐसा होगा, और कोशिश करेंगे कि बिल्कुल इस जर्नी में आपका पार्ट बन सकें और आपको जो भी हेल्प कर, कर सकें वो बिल्कुल करने की कोशिश करेंगे।
thank you, thank you Pawan ji, मुझे अच्छा लगा। सबसे पहले मैं भी अपनी फीलिंग बताना चाहता हूँ कि वाकई सच बोलिए तो आपके चैनल से जुड़ के मुझे वाकई अच्छा लगा कि जब मैं एक टेक पर्सन से बात कर रहा हूं और आपके टेक व्यूअर से बात कर रहा हूं।
जी। Thank you sir.
मैं व्यूअर्स को भी thank you कहना चाहूंगा कि प्लीज अपने कमेंट मेरे प्रोग्रेस के लिए दीजिए, मुझे आ, गिराने या दबाने के लिए नहीं।
जी।
ऑब्वियसली मैं वैसे ही गिरा दबाई हूँ, ऐसा कुछ गांव से आता हूँ तो ऐसा कुछ भी नहीं है।
बिल्कुल। नहीं सर, ऐसा, ऐसा, ऐसा कुछ नहीं है।
तो डेफिनेटली एक अच्छे सोच के साथ ही आपके सारे व्यूअर्स मुझे पॉजिटिव फीडबैक देंगे और वो मैं अच्छे से समझने की कोशिश करूंगा और इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करूंगा। और मैं काफी उम्मीद रखता हूं आपके व्यूअर्स से कि वो डेफिनेटली मुझे सपोर्ट मिलेगा इन एनी फॉर्म।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी, जी। मैं आपको ये बता ही सकता हूँ कि 95% ऑडियंस हमारी बहुत ही अच्छी है और काफ़ी पॉजिटिव है, काफ़ी सीखने वाले हैं, स्टूडेंट्स भी हैं, प्रोफेशनल्स भी हैं।
जी बिल्कुल, धन्यवाद।
तो I hope कि आप जो चाह रहे हैं बिल्कुल आपको वैसा ही मिलेगा। और आ, बहुत मज़ा आया सर आपसे बात करके भी, और मैं ये भी कोशिश करूंगा कि फ्यूचर में जैसे जैसे आपका प्रोजेक्ट प्रोग्रेस होगा बिल्कुल आपसे दोबारा कनेक्ट करने की कोशिश करूंगा, ताकि हम कुछ और चीज़ें एक्सप्लोर कर सकें और देख सकें कि क्या प्रोग्रेस हुआ है shalu का, और मे बी आप shalu का कोई भाई भी बना दें फ्यूचर में, who knows. <laughs> तो बिल्कुल, बहुत एक्साइटेड हूँ सर आगे के लिए भी, और all the best to you, आपकी फैमिली को भी जो आपको इतना सपोर्ट कर रही है, उससे बेस्ट कुछ नहीं हो सकता।